तो नमस्कार सारे वीवर से और जुड़ गए हैं इस लाइव मैच में सियाटल औरकस वर्सेज वाशिंटन फ्रीडम का यह तीसरा मुकाबला है मेजर रिग क्रिक्टेड दोहजार तैस का तीसरा मुकाबला है देखते हैं यहाँ से कोंछी टीम जितती है एक तरफ यहीं सियाटल औरकस की टीम होगी एक तरफ वाशिंटनम फ्रीडम की टीम होगी एक कप्तानी मूजी के हैं और एक कपतानी जिए वेन पार्निल कर रहे हैं अब देखते हैं तीसरा मुकाबला जो है वो किस तरीके से रहता है पिछले दो मुकाबले में अगर देखा जाए पहली पाली के अंदर जबरदस्त रॉन बनते हो नजर आए हैं तो क्या इस मुकाबले में भी एक बड़ा स्कोर एक हाई स्कोरिंग म अब देखना होगा इस नहीं लीग के अंदर जो बड़े बड़े खिलाडी जो खेल रहे हैं वो किस तरीके से प्रशन जो है वो करते नदर आएंगे तो बात करेंगे इस मुकाबले के बारे में तो आप से लो लाइक करिएगा और सब्सक्राइब कर दिए चैनल को यहां प अब देखने बात रही किस तरीके से आज मुकारण चलता है तो आपके स्किंगे सामने यहां को छे टीमों के छे कप्तान आपको देखेंगे इस लीग में पहली बार खेली जा रही है यह से में लीग बड़ी जबर्दसत है अब मुकाबला जहे हो देखने हो और मिल रहा है एक बड़ा स्कोर हाई स्कोरिंग मुकाबले में रन बन रहे हैं और टीमें जो अलगलग कंट्रीस से आयों है जबर्दस परफॉरमिज जहें वो करते तो अभी तक एक मुकाबला हो चुका है दूसरा मुकाबला अभी इन बिट्वीन जो है वह चली रहा था जब तक हम स्ट्रीम कौन करते हैं तो अगर बात करते हैं यहां पर ट्रॉफी की जिया इस चमचमाती ट्रॉफी के लिए छे टीम है रही है और अब देखना होगा कौन करिएगा इस मुकाबले को तो बात करते हैं यहां पर टोटली एक्सचेंज कर सकते हैं ट्रेट कर सकते हैं डिपोईट आप गूगल पर फोन पर पेटियम से बैंक ट्रांसफर से कर सकते हैं और विड्रॉल आपको 15-20 मिंट के अंदर बैंक अकाउंट के दर मिल जाता है डे पर बात करते हैं यहां पर बात करते हैं यहां पर वाशिंटन फ्रीडम की टीम का वाशिंटन फ्रीटम की टीम आपके सब के सामने है जबर्दस ये टीम है मुजी के हैंरिकेज हैं वो कप्तानी कर रहे हैं इस टीम की और कहीं नगे मुजी के हैंरिकेज बिग बैश के अंदर जहें वो सिड्नी सिख्सर की कप्तानी भी कर चुके हैं तो देखना होगा आज के सी मुजी पे रोड्र गवासिन फीटिम एक मुझा 265 इस सथ में अज होगा ब्ले गवाकद के और यह चींड के पलेश जहेंस टीम के अंदर है, मुकतार एहमद स्टीम के अंदर है, शाद अली स्टीम के अंदर है, साथ में जस्टिन डिल स्टीम के अंदर है, ओबस पिनार जहेंस टीम के अंदर है, साथ में सौरव स्टीम के अंदर है, डेन पिडिट जहेंस टीम के अंदर है, उसमान रफीक फिलिपी जहें स्टीम के अंदर तो काफी आता देखेंगे तो थोड़े बहुत सिड्नी सिक्सर के प्लेयर्स भी आपको दिखेंगे चाहिए वो जॉश फिलिपी हो या फिर बैंड डाउरिश हो या फिर मुजी के हैं रिकेज स्टीम के अंदर हो ग्रैन फिलिप हो तो कुछ अब बल्यबाजी भी कर लेते हैं तो यहां पर बात करते हैं यहां पर स्टीम के अंदर है अ हेंरिश क्लासन स्टीम के अंदर है शिर्मिन हिटमायर बायात के बल्यबाज हो भी स्टीम के अंदर है एरॉन जॉंसन है ड्वेन बिटोरियस स्टीम के अंदर है नुमान अनुबर स्टीम के अंदर मिल जाएंगे आपको सिहान जैसूरिया स्टीम के अंदर है शुम रांजने स्टीम के अंदर है मैत्यू ट्रूम्प स्टीम के अंदर है हर्मीद सिंग स्टीम के अंदर है निराग निशार्ग पटेल स्टीम के अंदर है एंजिलियो परेरा स्टीम के अंदर है दायहत के तेज के अंदर बाद एंडू टाई भी स्टीम के अंदर है कैमरोन गैनन स्टीम क सब्सक्राइब कर दिये चानल को दोनों टीमों का स्कौाड और दोनों कब्तान जो है अब देखने बात रहेगी किस तरीके से आज का मुकाबला जो है चलते नहीं जाता है यहां पर तो लाइक करिए का आप सब्सक्राइब कर दिए चानल को इंच्वाइक करिए इस मुकाबले को सियाटल औरकस वर्सेज यहां पर जो है वाशिंटन फ्रीडम का यह तीसरा मुकाबला है अज़ देखने हो मिले गए आपर तो बात करते हैं हम यहां मौसम के सूर्थिहाल की कि मौसम का सूर्थिहाल किस प्रकार है लुफ्र हम देखने हैं मौसम के सूर्थ यहां पर तो अभी रात के समय की बात की जाए तो कहीं न कहीं वहां पर थोड़ा बहुत हो सकता है दिन में आज काफी घर्मी यहाँ पढ़ते नजर आई है ग्राउंड पैरी स्टेडियम टेक्सिस में खेला जा रहा है यह मुकाबला 49 दिशनलो चार डिग्री सलसेश टेंपरेचर है यहाँ पर कहीं न कहीं शाम के समय और अगर बात की जाए तो 28% हमिडिटी है जातर अगर देखे जाएं दोनों मुकाबले इसी घराउन पर खेले गए और तीसरा मुकाबला भी इसी घराउन पर खेले जा आज दिन में यह दूसरा मुकाबला है कहीं न कहीं स्विच के उपर तो थोड़ा बहुत हो सता है जब शाम के समय महां पर जब साम होगी तो थोड़ा बहुत यहां पर डिव फैक्टर रह सता है कि नया स्टेडियम है अब देखते हैं डिव फैक्टर रहेगा कि रही कि कल तो बड़ा ही जबरदस मुकाबला था जो शाम के समय का मुकाबला था जहां पर पहले मुकाबले के अंदर एक सो शाम का और मेरे सब समता कि शायद हो सकता है कि शाम के समय थोड़ा बहुत गेंज स्विंग करता है और आसान नहीं होती है बले बाजी करने के लिए मगर अमुमन देखा जाए तो जो भी टीम यहां पर पहले बले बाजी कर रही है इस पिच के उपर अच्छे का से रंस है खेल जो है हमें यहां पर देखने हों मिल चाएगा तो यह मौसम का सूर्थ यहां पर बागी आप से लो लाइक कर दीजेगा सब्सकाइब कर दिये चैनल को और जुड़त रहिएगा हमार साथ लाइफ हिंदी कमेंट्री में क्रिकिट लाइफ हिंदी के साथ तो मौसम का सू यहां पर डिपोईट कर सकते हैं अच्छी बात यह आपके पास कि आप अपने आईडी बनाते हैं और साथ में खेल भी सकते हैं तो खेलिए और जीती डेली सावन आपके साथ लिंक है अगर देखा जाए ग्राउंड के स्टेट्स को आप समझ सकते हैं कि ज्यादा नया ग्राउंड है बिल्कुल दो ग्राउंड रखे गए इस टूनमेंड के अंदर जो है इस्टूनमेंड को कराने के लिए टोटल 19 मुकाबले जहें वो खेले जाने हैं इस टूनमेंड के अंदर तो दो ग्राउंड जो है वो रखेंगा हैं मागर यहां पर बाद करते हैं पिछ कर्षके सूरथ याल कि जी अगर बात करते हैं पिछ की तो ग्राउंड पएरी स्टेडियम की जो पिछ है वो कहीं नए कहीं मुझ रता है बल्ले बाजी के लिए देखने में नजळ आते हैं पहली पारी के अंदर मगड़ दूसरी पारी के अंदर शायद वह कि font का प्रेशर रहता है जैसे मैं बताए कि कल जो पहला मुकाबला खेला गया तो शौक लगशांक के लगया दा कर्द दूसरी पारी के नंतर थ्टोड़ सब्सक्राइब करेंगे तो पहली पारी में जो आपको देखने हो मिलेगा यहां पर यहां पर अच्छी बात पिछ पे सर्फिस पे घांस डाली गई यहां पर तेज गेंद बाज वह काफेची गेंद बाजी जहें वह करते नदर आए है बरस्पत स्पिनर गेंद बाजों के तो यह भी अच्छी बात है कि यार फ्रेश पिछ रखने के लिए घांस डाली गई यह कि अगर ज्यादा मुकाबले स्पिछ पे केले गई तो पिछ ड्राई नहीं होगी पिछ तूटे की नहीं और कहीं ने कहीं यहां पर ते सब्सक्राइब करना चाहिए और एक बड़ा स्कूर अब बनाते हो नदर आए जैसे बताए मैंने कल शाम के मुकाबले में 181 202 मुकाबले के अंदर एक अच्छी पिछ के ऊपर भी एक डिफिकल्ट डिफिकल्ट गेंद बाजी गेंद बाजी जहें वह देखने को मिली ख्यासी रन भी चेज होते हो नहीं जरन नजर नहीं आए तो हो जकता है शाम को थोड़ा बहुत मौसम जहें हलका फुल का शायद ठंडा हो जाता है इस सब्सक्राइब कर दिए चानल को इंजोई करिए गाइस मुकाबले को मुकाबला सूपर से भी ऊपर रहने के उमीद अगर बात की जाए सियाटल औरकस वर्षेज वाशंटर वाशंट्टन संदर वाशंटन फ्रीड़म का यह मुकाबला है और काफी जबर्दस यह मुकाबला रहने के उमीद है कि कुछ तीसरा मुकाबला ने इसली का अगर बात की जाए यहाँ पर आप देखेंगे तो इससे पिछ के ऊपर जो है काफी जबरदस्त खेल जो है वो देखना हो मिल रहा है चाहिए पहला मुकाबला हो चाहिए दूसरा मुकाबला हो रन बनते हो नजर आए अगर आप अच्छी बल्ले बाजी यहाँ से करें तो एक की पहला मुकाबला जो शाम को खेला गया था वहाँ पर पहले बल्ले बाजी करते वे टीम ने 181 रन बनाए च्छे विकेट नुकसान पर शुरुवात से ही घास पे जब घास डाली गई थी उस पर फ्रिश फ्रिश के उपर तेज गेंद बाजने गेंको लहरा आया थोड़ कर दिया तो आप सबसकते हैं कि शाद पहले बल्ले बाजी करने टीम जो है वह जादा डॉमिनेट करते नजर आती है इस पिछ के उपर बरस्पत जो दूसरी बल्ले बाजी करते तो टौस जीत करता है कप्तान यहां बल्ले बाजी करें 10690 रन का स्कूर एक अच्छा स्कूर कर दिफेंड कर लेंगे तो मुझे लगता निए कि यहां पर दौनों पारियों के अंदर मुझे लगा है कि शायद बल्ले बाजी करना काफी बढ़िया रहा है मगर कल जो है वह कहीं ने कि को लाप्स हो गया यहां पर यहां पर लॉस एंजलीस नाइट रैडर का तो इस कि देखे ज?'s जहेंकि तेज गेंद बाजों को जधा अपने टीम के इंदर रखें काफी बहतर गेंद बाजी करते हैं इस पिछ के उपर तब देखते हैं क्या होता है मुकाबले में आज भी कुछ शाम के समय थोड़ा बार स्विंग जो है वो देखना हो मिलेगा बाकि अभी लोकल समय अगर देखेंगे वहाँ पर तो शायद वहाँ पर लोकल समय शाम के शाय आप समय लोग लाइक कर दीजेगा यार सब्सक्राइब कर दीए चैनल को और जुर जाहिए हमारे साथ इस मुकाबले में और डेल्टिन सैवन आप जीया डेल्टिन सैवन आप के साथ जोड़ना मत भूलिएगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन को क्लिक करिएगा औ और जीतिएगा यहां पर तो बात करते हैं अब बात करते हैं यहां पर अब यहां पर ग्राउंड के स्टेट्स किजिए अब ग्राउंड के स्टेट्स के साथ बात कर लिए हमने यहां पर बात करते हैं कौन से टीम का पढ़ रहा भारी है तो लोग सपोर्ट कर रहे हैं जी वाशिंटन फ्रीडम को जिया 54 प्रशंट लोग चाहते हैं कि वाशिंटन फ्रीडम की टीम जो है इस मुकाबले को जीते हैं और 46 प्रशंट लोग चाहते हैं कि सियाटल औरकस की टीम जीते हैं देखिए आपर भी competition काफी तगड़ा है और दोनों टीम को जो squad हमने देखा है उ करते हैं कि अंचे बलेवाती करते हैं कि अपने देखी वहिया मकाण से लिया कप्तान vet की जीते लोगों ने आज हैं सपूर्ड करों चाहते है कि मुकाबला जीते वही और 46 परशंट लोग चाहते हैं कि प actress कि टीम हमकाम से यहां पर यहां पर घेलते हैं यहां पर खेलते हैं बतो कि यहां पर खेलते नजरा आए बढ़र उससे पहले लाइक करिए गापस आव्म्絮र्ब कर दिये चनल को और इंजॉइ करिए गा मुकाबला जो है सूपर से भी उपर रहने के उमीद है शायद आज तीसे मुकाबले में एक धमाकेदार मैच जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो चलिए बात करते हैं सियाटल औरकस और वाशिंटन फ्रीडम की प्लेइंग 11 के बारे में तो चलिए चलते हैं दर आप वाशिंटन फ्रीडम और और औरकस्त के बारे में यहाँ पर आपके सब्सकिएं के सामने वाशिंटन फ्रीडम की टीम है स्टीम के अंदर जॉष फिलिप को हमने रखा है, मुक्तार एमद को हमने रखा है, Commentaries स्टीम के अंदर है ग्रैन्ट फिलिप्स स्टीम के अंदर है जैकप्स पिनार स्टीम के अंदर है अकीला हुसेन भी है साथ में मार्को जैंसन को भी रखा है जस्टिन डेल स्टीम के अंदर है एनिक नौकिया है सौर व नलवालकर्ज, जह हैं, इस टीम के अंदर रहे, तो बात करते हैं, पहले, वशिंटम फ्रीटम की बल्लेबात जी के तरफ जिया, यहां पर मनन दू हसरंगा भी शारी स्कॉरर्ड के अंदर थे, मगर वो इंजल रों के बहार हो चुके हैं, तो बात करते हैं सबसे पहले यहां पर बल्लेबाजी की तो बल्लेबाजी में सबसे नाम आता है जौश फिल्पी का जौश फिल्पी की अगर बात की जाए तो बिग बैश में कहिने के सिड्नी सिसर के तरह से खेलते हैं अच्छे कासे रंस इन्हों ने बनाए है जौश फिल् जो हैस्कोर है 45 जो है एक सो दसका है मागर नोट जोट जोच फिलपी जो है एक तावड़तोर बल्ले बास है और तावड़तोर बल्ले बाजी करते हैं वहीं कर इंका बिग बैश धी करियर देखा जा जोच जोश फिल्पी का महाँ पर 83 मुकाबलों के अंदर 2014 रन मनाए है यह स्कोर 99 करा है स्ट्राइट 14 करा है एवरेज 30 करा है और पचास बार जियां जोश फिल्पी का और जोश फिल्पी जो है वह काफी बहतर प्रदर्शन करते नजर आते हैं अगर देखा जाए तो अभी डिसेंटली जो मुकाबले खेले गए थे यहां पर बिग बैश के अंदर लास्टी 20 मुकाबले जो हैं वह खेलते नजर आये तो वहाँ पर भी उस अधरा का था एवरेज भी एठारा का था एजब बल्लेबाज जोश फिल्पी को फेंटसी टीम के अंदर रख लीजेगा जबर्दस्त बल्लेबाजी जो है वह करतना दर आएंगे इनके साथ-साथ अगर बात की जाए दूसरे बल्लेबाज है ग्रैंड फिलिप्स यहां ग् अधराबाद के लिए किस्मत थोड़ी सही नहीं रही कि टीम भी खराब प्रदशन कर रहे दिए ग्रैंड फिलिप्स की और वो भी इसी टीम के अंदर थे मगर ओवरॉल देखा जाए टी-20 के अंदर ग्रैंड फिलिप्स का जो योगदान है कहीने काफी बढ़िया है जबर इसका रहता है ग्रैंड फिलिप्स का और एवरेज जो है 32 का तो ग्रैंड फिल्पी और ग्रैंड फिलिप्स जोन अच्छे बलेबाद और ग्रैंड फिलिप्स एजा विकेट कीपर बलेबाद जो है वो खेलते नहीं जाते तो ग्रैंड फिलिप्स को आप अमने टीम के नाम हैndritayas goz की घर बात की जाय थो जबश्क खिलाडी है इनको टीम में रखा गया है औरे जादा मुकाबले 20 मुकाबले के बल्लेबाद धी करना पसंद करते हैं और मेरे इसाब से युन्हाई जगां पे एंड्रियाज गोस को जिस तरीके से वह बल्लेबासी करते है तो हो सकता है एंड्रियाज गोस भी आज बहेतर प्रदेशन जो है वह करते नज़र आए लोकल खिराड़ी है कई ने-कई USA के एंड्रियास गोज और अधुनिया की अलगलग लीगों में चाहे वो टीटन लीग हो चाहे वो सीपेल हो तो इन सम लीगों में वो खेलते नदर आते हैं तो मेरे इसाब से तो भीया अच्छा प्रदसन जो है वो रहेगा और लास्ट जो रिशन पर मुकाबले रहे हैं उन है करें आगे की तरफ चेहां एक और खिलाडी और देखा जाये तो यहां पर बात करेंगे अगले बल्यबाज की तरह अब बात करते हैं और रौंडर की तरफ बढ़ेंगे सबसे पहले नाम आता है यहां पर हमूजी के हैं की जा किन्स आँ बल्लेबाजी में इनका बिर्कुल भाई देखे कोई सामी नहीं है बल्लेबाजी अच्छी करते हैं इंटरेशनल इंटरनेशनल मैचिस का एक्स्पीजन्स बहुत कम है मगर डॉमेस्टिक मैचिस के अंदर चाहिए वह आई पेल हो बिग बैश हो प्रदसन जो है वह काफी है इनके पास रहती है और कफ्तानी जो है अच्छी करतना जाते हैं वह से देखा जाए चौबिस्ट इंटरेशनल मुकाबले खेले हैं चाहां पर 359 मनाये हैं दो अर्शतक लगाए हैं स्ट्राइक रेट जो है इस बासट का है मागर वहीं अगर बात करें बिग बैश लीग आपके लिए आपकर लगा बला जब बोलता है तो और जबरदस बलेबाजी को लेकर करूं तो इहां बिग बैश के लिए जदा इन्हों ने गेंद बाजी करी नहीं है मगर आपने जब भी मुका मिलता है एक दो और डालते नज़र आते हैं 119 मुकाबलों में 40 मुकाबलों म एक पांच का और जो यहां पर देखा जाए तो गेंद बाजी पे इतना फोकस नहीं मगर इंकी बलेबाजी पूरा भरोसा कर सकते हैं अब जोशे फिलपी ग्लाइन फिलिप मुजी के हैंडिकेज एंड्रियर्स गोस तो यह बैटिंग ओडर जो है वो काफी जबरतस हो दात है वाशेंटन फिलिप का तो मुजी के हैंड्रिकेज को रख लीजेगा मेरे इसाब से काफी अच्छे रन मनाते नजराएंगे अगले यहां पर जी हैं अगले यहां पर और राउंडर है मुक्तार अहमद के इंबात करते हैं पाकिस्तान के खिलारी है मुक्तार अहमद कहीं ने कहीं देखा जाए तो लैग ब्रेक गूगली के इंद बाजी करते हैं राइट हैं बलेबाज हैं ओपनिंग भी करते हैं मुक्तार अहमद तो हो सकता है आज के मुकाबले में वाशेंटन फिर्दम की तरफ से ओपनिंग बलेबाज भी करते नजरा हैं पीसल में जी हां प बानवे रन बनाये हैं मुक्तार अहमद ने और 83 इनका हाइस्ट है दो और सतर लगा चुके हैं इस्ट्राइट जी एक सचावालीज का है एवरेज जो हो 32 का है तो एक और कड़क बलेबाज मुक्तार अहमद के रूप में जिनके पास सिर्फ चेटी 20 का एक पीसल मैच खेला है मगर आज और राउंडर जहें वो टीम के अंदर खेलते हैं वहीं अगर बात की तीट 20 में गेंद बाजी के तो गेंद बाजी जादा करते नदर नहीं आए इका जो फूमीर फोकस रहता है वो अपनी बलेबाजी के पर रहता है तो हो सकता है जो अश्या फिल्पी के साथ मुकतार एहमज जहें वो एक जबरदस्त बलेबाजी है वो करता है आज की इस मुकाबले के अंदर तो यह बात होगा यहाँ पर चौबडर बलेबाज की जिसमें जोचा फिल्पी है मुकतार एहमद हैं एंडियास गोज है मुजी के हैंडी के से ग्रैन फिलिप हैं अब चल बलेबाजी करते हैं जस्टिन डिल जिसों डिल के अगर बात की जाए तो देखिए इसे करियर जो है जब्स सथाल है कि यहाँ पर तेज गेंद बाजी पे ज्यादा रहता है और बलेबाजी जह आए जस्टिन डिल करते हैं नमबर चोटा यह चार ने वन बाटी जिए वह करते अगले यहां पर बढ़ता है मगर उससे परे लाइक कर यहां पर उबस प्णपर के लिए और इस टीम में काफी सारे आप्शन्स आपको दिख जाते हैं और अपको जैंसन इस्टीम के अंदर हैं और अब देखते हैं अखिला उसें के जिया तो देखिए अकिला उसें जो है बड़े ही जबरदस्त के इंद्बास है आपको पता हिए जब बैश हो जो करीब है प्रिमेर लीग हो आई पियल हो, आई पियल में भी खेल चुके हैं कहीं न कहीं, अकिला हुसेन बायाँस से और्थलो स्पिन गेंद बाजी करते हैं, प्लस अगर देखा जाए, तो यहां पर बले बाजी में भी योगदान देते न जाते हैं, बसा अकिला हुसेन का देखा जाए T20 करियर तो 34 इ लेकर तीसरम देखाया यह इंटरनेशनल टीटीटीज की बात करना हो अकीला हुसेन की वहीं अगर बात की जाए आई फिल के अंदर इस सीजन के अंदर खेले थे एक ही मुकाबला खेल पाए थे मगर बिग बैश लीग में इनने बेकुछ जलवा भी खेल दिया था अपने गे लेकिन बार लेते नदर आये और देखेंगे करीवे प्रीमेर लीक के अंदर भी इनका प्रशन काफी एच्छा रहता है चाववन मुकाबलों में कम सब्सक्राइब कराता है तीन से जादा वेकिट जो है वह तीन बार लेते नदर आए तो मेरे हिसाब से तो एज़ा ओल आपके लिए रण रोख रोकते हैं तो तहीं करते हैं प्लस भी बोला ता Azkr में भी कई बार मौका मिला तो बढ़ा़ chip लगा तौट नदर आते हैं मगर IPL में भी कई बार मौका मिला है तो बड़ बड़े शॉट लगाते हैं नज़र आते हैं मगर अगर अगर देखा जाए तो लास्ट जो मुकाबले खेले थे T20 के वो IPL में खेले थे experience की बात की जाए तो 9 international T20 मुकाबले खेले हैं और जैंसन ने और कुल मिलाके 10 विकेट चटकाएं है और जो इक का economy रहा है वो पांद समय आठ तीन का रहा है और तेज गेंद बाजों को तो यह पिछे मतरते हैं मार्जों को जैंसन की गेंद बाजी जाह है वो काफे तक परशान करें बले बाजों को यहां से तेज गेंद बाजी करते हैं हाँ पर इटेशन की बात किए तो दो मुकाबलों के अंदर चार विके चटकाएं को ज़्यादा है मगर आई पिल के अंदर देखेंगे तो आठारा मुकाबले में 19 विक चटकाते हैं नज़राएं साउथ अफरीका टी-20 लीग में भी इनका बल्ला और कहते हैं कि गेंद बाजी दोनों जो हैं मशूर थी यहां पर सवतरगेंट टी-20 लीग के अंदर ऐसे टी-20 लीग के अंदर अगर देखा जाएं मार्को जैंसन का प्रफॉर्मेंस तो उसमें डालिएगा आठ मुकाबलों में 11 विक चटकाएं थे यहां पर एकॉनमी जी है साथ शलाव साथ पांच का रहा था और अगर बल्ले से बात की जाए साथ गेंट टी-20 लीग के अंदर जी आं बल्ले से भी काफियत तरन आया थे नो मुकाबले में 177 रन मनाय थे और मुझे ताई आज के इस मुकाबले में एक बहतर प्रदर्शन करेंगे उनके साथी के देश के खिलाली आनिक नौकिया आनिक नौकिया को नहीं जाते दिल्ली के डिली के टीम से खेलते हैं आई पेल के अंदर और क्या लाजवाब गेंद बाजी करते हैं नहीं गेंद हो पुरानी गेंद हो जहां भी कराई एनिक नौकिया के गेंद बाजी विकेड निकालते हैं आखरी टी-टी-टी जो है वो आई-पेल के अंदर खेले थे अगर मैं बताऊं आई-पेल के अंदर इस सीजन के अंदर दस मुकाबलों के अंदर इन्होंने तक्रीमन तक्रीमन दे सब्सक्राइब कर देखेंगे इनको इनके पास 31 इंट्रेशनल टीटोंटी इस खेलने का जो एक्सपीडेंस है 38 विकेट चटकाए है एक पांच की रही और बैस जो रहा है वो दस्रम देकर चार विकेट लेने का और दुनिया के कई लीग्स जो है वो खेलते हैं चाहे वो आई ने कहीं यहां पर नौक करते हैं झेंट आपर इंट करते हुआ हुआ जातर हुआ श्री चाहव पर हको यहां इस लागी हो वह थी और यहां इस लूधर सकाने सब्सक्राइब amendments यहां सौरव नेटवालकर जहें स्टीम के अंदर है सौरव नेटवालकर की बात की जाए तो यहां पर यह अमेरिकन खिलाली हैं लेफ टाम मीडिम फास्ट गेंद बाजि करते हैं राइट हैं रॉसलों लॉर नीचे बले बाजी करते हैं मेंन फोकस इंगी गेंद बाजी का रहता है और अगर देखा जाए तो अभी तो यहां पर इनको भी ऐसे गेंदबाज यहां वो टीम के अंदर आप रख सकते हैं वागे लाइक कर दीजेगा आप सो लोग सबस्क्राइब कर दिए चानल को आप अगले गेंदबाज की तरफ बढ़ेंगे जी आगले यहां पर गेंदबाज की तरफ बढ़ेंगे यहां पर मगर उससे पहले एक और बात कर लें यहां पर जैकब पिनार कीजिए जैकब पिनार भी काल्राउंटर की भूमी का निवाते हैं यह अगर देखा जाए तो साउथ अफ्रीकन खिलाडी है जैकब पिनार और लेफ्टाम उस्पि फ्रीडम की यह टीम जोश फिलपी मुक्तार एहमद एंड्रियस गोज मुजी के हैंड्रिकेज गैन फिलिप जैकब पिनार अखिला हुसेन मार्को जैंसन जस्टिन डिल एनिक नौकिया और सौरफ नेटवालकर जो हैं वो स्टीम में खेड सकते हैं तो यह हो गई यहां पर वाशिंटन वाशिंटन फ्रीडम की यह टीम बाकी आप बात करते हैं आप दूसरी टीम के मगर उससे पहले आप सब लोग जो है यार जुड जाईएगा डल्टिन सावन एप का साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनल पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करिएगा और डल्टिन सावन को जाकर जॉइन कर लीजेगा उस लिंक करके डल्टिन सावन जाएगे अपनी आईडी जो है वो क्रियेट कर लीजेगा मिनमम जो डिपोईट है सिर्फ 100 रुपे का है और अगर बात की जाए तो मिनमम जो बैट है सिर्फ 10 रुपे की है और मिनमम जो यहाँ से लाइच् has notug देखाँ के इंदर है तो किंतिन डिकॉंग इस्टीम कें न तिरू बल्लेबाजी तो बात करते हैं अब यहाँ पर औरकस कीया चीम इस तरीके से यहां पर रहने हो सब्सक्राइब करते हैं तो बात करते हैं तो बात करते हैं तो बले बाजी में सबस्क्राइब लिए जबले बाज़ेए ने खेले अब प्रतेशन किया था अभी लाश जो है आई पेल के अंदर टीट्वेंटी मुकाबले खेल रहे थे वहां पर चारी मुकाबले में जियां चारी मुकाबले में बल्ले बाजी आई कुंटिंड डिकॉक की और 143 रन बनाएं यहां पर बिल्कुल बिल्कुल कहेंगे रिकॉड तो बड़े जबरदस्त है असी इंटरेशनल टी-टी-टी-टी-टी-टी-ज मुकाबलों का खेलने का एक्सपिरेंस है क्विंटन डिकॉक के पास और अगर देखा जाए बाइस तो सततर रन जी यहां बाइस तो सततर रन बनाते नदर है क्विंटन डिकॉक जूंका ही यह स्कोर है वह सो रन का है वहीं अगर देखा जाए चोधार शतक और एक शतक लगा चुके हैं इंटरेशनल टी-टी-टी-टी-ज के अंदर और स्ट्राइकर जो है 138 का है वह 33 का है तो यहां पर आप समझ सकते हैं कि क्विंटन डिकॉक कि ऐसा बखनी 95 विक्रेशन बखनें हैं यह वह टीम के आप रख सकते हैं यहां ऑपि थी में वह क्लम डिकुष कखी कहांद हो यह black community क्या बखनेंगा जवाब बलेबाजी थी हेंडिस लासन की दायात के बलेबाज है ताब अर्तोड बलेबाजी करना जानते हैं आईपिल के अंदर 11 मुकाबलों के अंदर एक पहले मुकाबले से चाहिए वो आखरी मुकाबला हो वो नीचे नहीं आया 178 के स्ट्राइक बलेबाजी करते नदर आए एवरेज जो पचास का है और इन्होंने एक शतक भी लगाया था आईपिल के अंदर आर्सीवी के खिला तो हैंडिश क्लासन को भी ऐसा बलेबाज जो है वो टीम में रख लीजेगा टीट्वेंटी एकस्पीदेंस इंग के पास भी काफी जादा है टीट्वेंटी में काफी बढ़िया जो है बलेबाजी जो है वो करते नाते हैं टीट्व सब्सक्राइब करते हैं तो हैंडिश क्लासन को भी आप टीम में रख लीजेगा अगले बलेबाज से शिर्मन हिटमायर की बात करेंगे इस टीम के अंदर है शिर्मन हिटमायर का भी आईपिल सीजन काफी बढ़िया गया था 13 मुकामल में 299 मनाय थे इनका भी 152 का रहा है और एवरेज जो है वो 38 करा तो देखें दो फिनेशर कहीं ने कई सियाटल ओरकस के पास रहेंगे शिर्मन हिटमायर नमबर पांच पे अफिर नमबर चार पर संडिज क्लासन नमबर पांच पर शिर्मन हिटमायर तो यह मिड़ ओर्डर जो है वो काफ स्ट्रॉंग लग रहा है साथ में हिटमायर तीम के अंदर है और आईपल करियर आईपल में जो है दोनों मलेवाजों का सीजन जो है वो काफी अच्छा गया था मुझता कि यहां पर मेजर लीग क्रिकेट के अंदर भी इनका सीजन जो है वो अच्छा जाएगा और शिर्मन अगर मैं इंट्रेशनल टी-20 की बात करूं तो पचास टी-20 मुकाबले शिर्मन इटमायर खेल चुके है साथ सो सब्सक्राइब रहता है अच्छी पाले बाजी करता शिर्मन इटमायर आईपल में अलग रहता है सीपिल में अलग रोल निभाते हैं मगर आईपल का जो रोल है अगर वही रोल यहां पर निभाएंगे तो काफी जबर्दस बल्लेबास की जह है वह करते हैं यह बातों के शिर्मन इटमायर के अब चलते हैं जड़ा अगले बल्लेबास की तरफ बढ़ेंगे यहां पर उससे पहले आपसे लोग लाइक कर दीजेगा सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करते हैं यहां पर यहां पर राइट हैं और कहीं अभी रिसेंटली वर्ल्ड कप क्वालिफार खेल के आया थे जहां पांच मैचने में यहां पर इनको चुना गया था वहां पर खेलने का मौका जरूर नहीं मिला है पर चुना गया था यहां पर वहां पर आगले आगले बने बास की तरह बढ़ते हैं यहां पर है हैं और और टीम के अंदर आगा हो भी आद्द देखना हो कि क्या तरीके से खेल तना रहेंगे अब करीर के बाद दैट्रेश्राइब कि थार टीटेविंटी मेंस टीटविंटी मुखेलरे कहीं इंके भाद दो है यह स्कोर जो चालिज का है जो स्ट्राइक रेट है एक सो नौ का है एवरेज जो वो सोला का है अगर वहीं के इंद्बाजी की बात जाए ठारा मुकाबलों के अंदर सिर्फ तीन विकेट शटकाएं है यहाँ पर एकॉनमी ज्यादा है नौ तो सेहां जो सकता है कि यहाँ प करेंगे जिए आगे बढ़ेंगे आपर बात करेंगे अगले खिलाडी की तरह बात करते हैं यहाँ बागी लाइक करिए का सब्सक्राइब कर दिए चानल को नाम है शुभम राजने शुभम राजने जो है अगर देखा है नहीं और इंडियन खिलाडी है रंजी ट्रॉफी खेलते थे कहीं ने कहीं गहुआ की तसा 2022 में यूएस से आच चुके हैं यूएस से में आप खेलते हैं तो आज यहाँ पर टीम के अंदर खेलें रैटेने मीड़ बले बाज है शुभम राजने और राइटाम मीडियम फ है वह काफी बढ़िया रहा है देखते हैं आज क्या करेंगे जहां पर क्योंकि जादा इस्पीरेंस नहीं है अशुभम राजने को कि हैं इंडियन खेल रहे हैं यूएस से में टीटेंटी लीग यहां पर बात करते हैं अगले और राउंडर के तरफ अगले और राउंडर ह है और इस्ट्राइट जो फैसेट का भाई गेंदबाजी के तरफ बढ़ेंगे तो 30-20 मुकाबलों के अंदर 35 विकिट चटका चुके हैं एकॉनमी जहें वह आर्द सब्सक्राइब कर सकते हैं नंबर 6 पर आगे बल्ले बाजी कर सकते हैं तो जो टीम के अंदर खेलते हैं औ जबर्दस पदर्शन करते हैं तो हो सकता है को भी आप टीम के अंदर रख लीजेगा अब चलते हैं गेंदबाजी की तरफ बढ़ेंगे आप तो गेंदबाजी की तरफ बढ़ेंगे सबसे नाम आता है क्यामन गैनगों का जी इसे तेस गेंदबाज यहां पर टीम के अंदर खेलते राइटस ले अगेंदबाजी करते हैं और जैसे लिंदाज करिये वह वह यहीं और तीन से जादा विकेट चार बार लेते हैं नजराएं इंका बैस बढ़ेंगे उसमें और नाम भी शामिल हो जाते हैं वैन पार्नेल की तरफ बढ़ते वैन पार्नेल का अपतानी भी कर रहे हैं इस टीम की और अपना को बोलते हैं मगर देखा जाए तो अभी T20 ब्लास के अंदर जी आँँ गेंदबाजी जहां काफी बड़िया करते नजरा है यहां पर वेन पार्निल तो वेन पार्निल को अब पानिल को आपने टीम के अंदर रशतते हैं यह तेज गेंदबाज बलेबाजी में ज़दा जोहर दिखाए नहीं मगर भायां से तेजगती के गेंदबाजी ज्याव करते नद आते हैं आप आइपिल में भी खेले थे आइपिल के मुझी दोजारटेई आइपिल में भी खेले थे शाथ मुकाबलों के अंदर 9 विकिश टकाये थे economy जो है नो दो सनो तीन आठ करे तो वेन पार्नेल जो है अभी form में चल रहा है T20 blast के अंदर भी काफी बढ़िया गेंद बाजी जो है करते नज़राएं वेन पार्नेल तो वेन पार्नेल को भी अपने team के अंदर आप रख लीजेगा मेरे हिसाब से जबरदस्त गेंद बाजी जो है वो करते नज़ आएंगे हाँ पर देखते हैं क्या होता आज के इस मुकाबले में लाइक करिए का सब्सक्राइब करिए चैनल को एक और तेज गेंद बाज के तरफ बढ़ते हैं बीविल के अंदर भी 101 मुकाबले खेले हैं एंडू टाई ने 144 विकेट चटका हैं एकॉनमी जो है साद असलों आठ चार कर रहता है और इस सीजन में अगर देखा जाए टी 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 ब्लास ये भी खेल रहे थे ये भी टी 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 ब्लास खेल रहे थे और 14 मुकाबले में वह भी 19 विकेट चटका चुके थे एंडू टाई और आर्द सलों साथ पांच का एकॉनमी रहा था एंडू टाई का और अगर देखा जाए तो पीएसल हो बिग बैश हो सारी लीगे खेलते हैं इस बार तो बिग बैश में इन्होंने कमर तोड़ दी बल सब्सक्राइब करें और 14 मुकाबले को अगले गेंदबास की तरह बढ़ते हैं उससे पहले बिल्कुल जुड़ जाएगा हम आर साथ इस मुकाबले में आगरी किडारी है यहां पर निसार्क पटेल निसार्क पटेल खेलेंगे या फिर हैडन वाल्ष खेलेंगे अब यह द और रौंडर जहां वह टीम के अंदर खेलते हैं निसार्क पटेल की बात की जाए तो अमेरिकन खेला ली है लाफ टाम और स्पिन गेंद बाजी करते हैं राइट यह बले बाजी करते हैं मगर जो में फोकसिंग कर रहता है वह गेंद बाजी कर रहता है और ट्यूंटी तो सब्सक्राइब आपर और स्पिन गेंद बाज निसार्क पटेल जो है वो खेलते लाते हैं तो यह बाजी कर अपर सेयाटल की टीम जिसमें बले बाजी में फोकस रहेगा कुंटिन डिकॉक का श्रिवन हिटमायर का एंडिस क्लासने स्टीम के अंदर है साथ में डिवन पिटोरियस और रॉंडर की भूमिका में रहते हैं गेंद बाज़ी के लिए वेंड पारनल है एंडू टाई है कैमन गैनन जो है वो स्टीम के अंदर है तो डल्टिन 7 आपके साथ जोड़ जाएगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचमन पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रेट करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा बुकाबला सूपर से भी उपर रहने के उमीद है और डल्टिन 7 के उपर आप जो मिनमम डिपोजिट है वो सिर्फ यहां पर सो रुपे का है मिनमम ब्रेट जो है सो दस रुपे की है और वहीं अगर बात किए डल्टिन 7 के उपर आप सारे मुकाबल लाइट दे सकते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचमन पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक कर कर दिए इंजॉय करिए इस मुकाबले को बात की जाए यहां पर टॉस की तो टॉस होने का समय जो हो चुका है आप से 5-6 मिनट के बाद टॉस हो जाएगा यहां पर लेट होता है और उसके बाद जो है फिर प्लेइंग लाउन भी काफी लेट आते तो बैसी लेते हैं आपर प्लेइंग लाउन जो है वो कम सम मैश शुरू होने से पहले 5-7 मिनट बल पहले आती है तो इसो सब्सक्राइब धान रखिएगा जो फैंटेशिक टीम बना रहे है तो जल्दिल्दी बनाईएगा अगर सो भी गल्दिल्दी कर जाएंगा तो कोई प्लेयर मिस कर जाएंगा को सब्सक्राइब 15-20 मिनट का ब्रेक लगता है तो उस ब्रेक को लेने के बाद फिर जो है और जो सकता है कि यहां पर मुकाबला जो है वो शीरू हो जाए बाकि तो अभी पहला मुकाबला जो है वो खतम हुआ है और यहां पर जी आ अगर गाउन्ड ब्रिपेट के जा रहा कि पिछ रिपोट पिछ क्या कह रही है आज पिछ के सखेव Springs जह है वो करेगी यहाँ पर यह देखना लिदी बात रहेगी यहाँ पर तो मेजर लीग क्रिकonnit ज्हें वो यूएससे की लिग है कही नंग कहीं आप बता दें आपको यहां पर टोटल ज्थे टीमें हैं ज्यां छ्थे टीमें यहां पर हैं और छ्यी टीमों में से कुई चार् टीमें प्लियाफ्स के लिए कॉलिफाई करेंगे तो आपको स्किंगे सामने आपको 6 कप्तान जो हो देख जाएंगे हंगे यहाँ पर 6 अलग-अलग T genom किया कफ्तान है जहाँ बड़े-बड़े खिलाडी जह वह आपको देखेंगे केरन पॉलार आपको देखेंगे सुनी लरायन आपको देखेंगे फार्ब डिली से आपको दिखेंगे वेन पार्णिल है एरोन फिंच और मूजी के हैंरिकेश के टीम के आज वह मुकाबला है तीसरा मुकाबला अब देखने बात रही किस तरीके से आज मुकारण चलता है तो आपके सकिंगे सामने या कुछ च्छे टीमों के च्छे कप्तान आपको दिखेंगे इस लीग में पहरी बार खेली जा रही है यह इससे में लीग बड़ी जबरदस्त है अब मुकाबला जो है वो देखने हो मिल रहा है बड़ा स्कोर हाई स्कोरिंग मुकाबले में रन बन रहे हैं और टीमें जहें जो अलग भी इन बिट्वीं जो है वो चली रहा था जब तक हम स्ट्रीम कौन करते हैं तो मगर अगर बात करते हैं यहां पर ट्रॉफी की जिए इस चमचमाती ट्रॉफी के लिए यह च्छे टीम में लड़ रही है और अब देखना होगा कौन सी टीम यह पहली बार जियां मेजर ली सब्सक्राइब के साथ भी जूड़ जाएगा यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया है उस तो लिंक को क्लिक करिएगा और डेल्डिन सब्सक्राइब कर सकते हैं और विड्रॉल आपको 15-20 मिट के अंदर बैंक अकाउंट के दर मिल जाता है डेल्ट सब्सक्राइब के सामने है जबर्दस ये टीम है मुजी के हैंडिकेल कर रहे है यह इस टीम की और कहिने के इस मकाबले में किस तरह इस परश्रशन रहता है पिनार जहें स्टीम के अंदर है, बैंड डाउरिश इस्टीम के अंदर है, साथ में सौरव इस्टीम के अंदर है, डेन पिडिट जहें स्टीम के अंदर है, उस्मान रफीक इस्टीम के अंदर है और जॉश फिलिपी जहें स्टीम के अंदर है, तो काफी आतर देखेंगे तो थोड़े बहुत Sydney Sixers के प्लेयर्स भी आपको दिखेंगे चाहिए वो जॉश फिलिपी हो या फिर बैंड डाउरिश हो या फिर मुजी के हैंरिकेज इस टीम के अंतर हो ग्रैन फिलिप हो तो कुछ-कुछ बिग्वेश के जो बड़े-बड़े खिलाडी जो Sydney Sixers केलते हैं वो क सबस्क्राइब कर लेते हैं तो यहां पर बात करते हैं यहां पर सियाटल औरकस की टीम के लाटी और श्रीलिंकन खिलाडी आपको दिख जाएंगे यहां पर दोस्तों बड़े कपतानी कर रहें वैन पार्नल स्टीम की क्विंटन डिगॉक इस टीम के अंदर है दसुन शनाक के अंदर मिल जाएंगेापको सिहान जसूर्या स्टीम के अंदर फाहनी सिंग आंदर फाहनी सिमधाजी स्टीम के साथ पाकिस्तान के इमाद वसीम भी इस स्कौार्ड के अंदर आपको दिखी जाएंगे तो यह सियाटल औरकस का स्कौार्ड अब चलेंगे ज़रा मुकाबले के तरह मगर उससे पहले आप सुर लोग लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिये चानल को दोनों टीमों का स्कौा का यह तीसरा मुकाबला है मिजर लीग किट टूर्मेंट दोहजार तेईस का जिया पहला टूर्मेंट हो रहा है यूससे के अंदर अच्छा लग रहा देखकर काफियों तक बढ़िया पिछ लगी है बढ़ले बाजी के लिए का अनुकूल रहा है अब आस देखते हैं क्या का सूर्तिहल किस प्रकार है यहां पर बहुतर दें आपको कि भारते समय ब Mayor कर देखा जाए तो इस mugえば हे देखागा दिन-मे आज काफी घर्मी हा पढ़ते न believers आई है ग्राउंड पैरी स्टेडियम टेक्सिस में खेला जा रहा है यह मुकाबला 49 दिशनलों चार डिग्री सलसेश टेंपरेचर है यहां पर कहीं ने कहीं शाम के समय और अगर बात की जाए तो 28% हमिट्टी है और बारीश होनी के संभावना है जहें वह एक परसंट है जात कि कल तो बड़ा ही जबर्दस मुकाबला था जो शाम के समय का मुकाबला था जहां पर पहले मुकाबले के अंदर 180 बने पहली पारी के अंदर दूसरी पारी में बलेबाजी करना काफी difficult रहा हो सकता है शाम के समय तो अब स्विंग देखने हो मेरा गेंद बाजी से और कहीं नहीं होती है बलेबाजी करने के लिए मगर अमुमन देखा जाए तो जो भी टीम यहां पर पहले बलेबाजी कर रही है इस पिछ के उपर अच्छे कासे रंस है बटो रही है तो यह है ग्रेंड पैरी स्टेडियम टेक्सिस का मौसम का सूर्थिहाल 49.4 डिगरी सलसेश टेम कमार साथ लाइव हिंदी कमेंटरी में क्रिकेट लाइव हिंदी के साथ तो मौसम बता दें आपको कि यहां पर टॉस हो चुका है इस मुकाबले का और यहां पर टॉस जीता है सियाटल औरकस ने और टॉस जीतकर पहले गेंद बाजी करने ने लिया है तो टॉस हो चुका है Toss को जीत कर पहले गेंद बाजी करने ने लिया है Washington Freedom की टीम पहले बले बाजी करी है मतलब मूजी के Henry Gates की टीम जह है वो यहाँ पर पहले बले बाजी कर रही है और गेंद बाजी की बात की जाया जी हाँ यहाँ पर अगर बात की जाया है गेंदबाजी की तो गेंदबाजी जो है वेन पार्निल के टीम कर रही है सियाटल औरकस जो है वो गेंदबाजी कर रही है और वाशिंटम फ्रीडम की टीम जो है बल्ले बाजी कर रही है आपर टॉस अपडेट आ चुकी है कि यहाँ पर सियाटल औरकस ने टॉस को जीत लिया है पहले गेंद बाजी करने लिया है अभी तब देखा जाए तो पिसे दो मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं और डिफेंड होते हो नजरा है मगर तब भी सियाटल औरकस ने कहा है कि भीया वो चेज करेंगे इस टोटल को चेज करना चाहेंगे तो देखते हैं अब सियाटल औरकस के टोटल को चेज कर पाएगी यहाँ पर देखना होगा मैच कब होगा भाई कॉमेडी मराथी बिल्कुल अब शुरू होने वाला है पांस से दस मिंट के बाद मैच शुरू हो जाए क्योंकि एक्चुली क्या हुआ है अभी इसी पिछके ऊपर जो है एक मुकाबला जो है भी खतम हुआ है और दूसरा मुकाबला जो है वह शुरू होने होएगा यहाँ पर तो पांस से दस मिंट बाद शुरू हो जाए कर चाहेंगे और गेंदबाजी जो है वह काफी बढ़िया करते करेंगे यहाँ पर क्य एंडू टाइ है खुद वेंपार्णल इस्टीम के अंदर है और काफी जबरदस गेंदबाजी जो है अच्छा फॉर्म है वेंपार्णल और एंडू टाइ दोनों का यहाँ पर गेंदबाजी फॉर्म जो है वह काफी अच्छा है इसाथ में अगर देखा जाए तो कैमर्न मुकाबला जो है अभी देरी से खतम हुआ है इसलिए दूसरा मुकाबला उसी क्राउन पर हो रहा है इसलिए मैच जो है थोड़ा से डिले है मगर अपडेट आ चुकी है कि स्याफ्ल औरकस पर जाएं और पर और के वेंड़ तो जीत जीटन के निएक देख्ते हैं कि स्याइटर और चलते हैं और के हैो फूरे 40 स्क्राइब कर दिए चानल को जिर जाई है हमारे साथ इस मुकाबले में बस फोड़ी ही देर में प्लेंग 11 जिर वो आज आएगी और प्लेंग 11 के बारे मैं बात करेंगे बाई प्लेंग 11 जो है किस प्रकार रहेगी यहाँ पर दोनों बाजी करने का निर्णे लिया है तो देखते हैं हम यहां से मुकाबला जो है वो किस तरीके से रहने वाला लाइक करिए का आप सब्सक्राइब कर दिये चानल को बाजी जबर्दस खेल होने की उमीद रहेगी यहां पर बाकी अब यहां पर प्लेग लाती तो उसके पास अच्छी कासी बल्ले बाजी है तो सियाटल औरकस्ट यहां वो मेरी टीम रहेगी सियाटल औरकस्ट के साथ रहेंगे आशा सिंग भाई कहे रहे हैं टीम बता दीजे भाई आप बाजी तीम बता रहे हैं बिलकुल भाई सियाटल औरकस्ट यहां पर यहां पर देंगे मगर हमारी टीम यहां पर सियाटल औरकस्ट यहां पर वाशिंटन फ्रीडम की टीम को और टोटल को चेस करेंगे Seattle Orchestra के साथ जाएंगे और इस मुकाबले में चाहेंगे कि Seattle Orchestra की TEAM जो है इस मुकाबले को जीते हैं बाकि आप playing 11 पर नजर बनाएं हुए हैं बस playing 11 जैसे ही आ जाती है तो तुरंट आपको playing 11 के बारे में अक्डेट करेंगें but उससे पहले आप सोल लो और जो मंबंकिर कर दिया है उससे लिंक को क्लिक करिए गाः अपनी अइडी जो है वो टरीट और बहुत कर सकते हैं खेल सकते हैं जीजिए और इजय सकते है प्लेंग लावन इस मुकाबले में खेलने से पहले पांच मिनट के पहले प्लेंग लावन आती है यहाँ पर जल्दी का प्रावधार नहीं है इस लीग के अंदर जल्दी प्लेंग लावन नहीं आती है टॉस से बस दस मिनट या आती है मैं शुरू होने से पहले दस मिनट या फिर पांच मिनट पहले प्लेइंग लाउन दी जाती है और इसकोशिश करते हैं कि फटा फट वट आपको प्लेंग मा बता दे जिससे अबने हैं और बत कीजाये तो automation करते हैं बलबाजी में और गेंद बाजी की बात कि नाट की है जिनको रसतने हैं मारको जैंसन इस टीम के अंदर है अकीला हुसेन है बेंड डाउरिश भी टीम में अगर खेलेंगे तो सभी बात रहेगी यहां पर हस्री अमीन भाई कहना है कौन समय अच्छा यह भाई यूसे टीचुएंची लीग मेजर टीचुएंची लीग का यह तीसर का इंतजार जैसे प्लेइंग आजाती है तो तुरंत आपको अपडेट करेंगे यहां पर देखना होगा सेम और वर्स प्लेयर है और क्या है और क्या मैश चल रहा है यहां पर सुलेमान अंसरी जुर चुक है मुस्तफा बाइब बताएं आपको एसके वाई जुर चुक है गुड़ मॉनिंग सर्जी गुड़ मॉनिंग सर्जी कैसे आप यहां पर मिलन बॉय कहने बाइब भाई बिलकुल भाई धन्यबाद बाइब बाइब भाई अब खेला किस तरीक लाइब किस पर देखते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया है उसलिए को क्लिक करके अपनी आइडी कर लीजेगा और खेलिए गार जीते हैं किस तरीके समय तोस कौन जीता है बाई ऑफिचली जीकर बाई टॉस जीता है सियाटल और गेंदबाजी करने लिए वैं वाशिंटन फ्रीडम की टीम पहले बलेबाजी कर रही है अब देखते हैं आगे किस तरीके से मुकाद चलता है लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और विकास बाई देखा जाए तो यहां पर देखा जाए शाम के समय कप्षकल के मुकाबल में एक से क्यासी रिन बन स्ट्राउंग है यहां पर कहीं ने कहीं जो है यहां पर सेठल state το emailed उर्कर्स को सपोर्ट कर रहे हैं उमीद कर रहे हैं सियाटल औरकरश है इस मुकाबले को जीतने दराए बाकि अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थिहाल बागे प्लेइंग लाओन अभी आई नहीं है बिलाल खान बाई जहां भी देख रहे हैं अभी आई नहीं है बाकि तो अब देखने वाली बात रहेगी किस तरीके से खेला हो सब्सक्राइब करने कौन ओपनिंग करने आया है कौन मिडॉडर में बल्लेबाजी करें पहले बैटिंग ओडर जो है वो किस तरीके से रहने वाला है उसी जाब से मैं आपको बता दो क्यार सियाटल औरकस के पास भी कुने डिकॉक जैसे बल्लेबाज हैं साथ में हैं सबस्क्राइब कर दो करेंगे गया सब्सक्राइब Яंन आपको इस तरीक के जाए तो एंदर आपको यहां पर अपडेट तुरंस में आपको को यहां पर अपडेट कर दूँगा कि कौन कौन सी अब बलेबाद आज खेल रहे हैं बाकी नजरे हमारी प्लेइंग 11 के उपर है और ध्यान रखिएगा प्लेइंग 11 बहुत लेट आती है इसके उपर इसलिए थोड़ा सा प्रोल्म होती है हमारे विवर्स को बाकी तो हमारी क कोशिश यह रहती है कि भाई मुकाबले में पूरी अपडेट्स आपको दें पूरे प्लेयर्स के बारे में आपको बताएं कि क्या यहां पर खेल रहता है चले लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिए चानल को जुड़ जाईए हमारे साथ लाइव हिंदी कम मुकाबला जो है काफी अच्छा होने की उमीद है अब किस तरीके से यह मुकाबला होगा यह देखना होगा चले देखते हैं भी कब तक यह खेल जो हो जाएगा यहां पर क्योंकि मुकाबला बस अब मिलता कि शाद थोड़ी दिर पहले ही चालू होगा उससे पांच मिन पह हो रही है आप कहीं बारिश के शक्कर माल नहीं दरा मत दीजेंगे शाना मुकाबला चो में यह यहां पर हो जाएगा और यहां से देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले में प्लेंग टाथे प्लेइंग गंपडेट यहां पर कर दूंगा फकॉनाट डूंगा कि कॉन्कॉन खेल मैच मैच होसता है कि सबच्छे बजए तक शजाद मैच शुरू हो रॉयाज़ ब्यास पर धाजुआ दिसक्राफ लॉटोट होगा पर कहीं जोश फिलिप पीछ लग गए अच्छे बल्लेबाँ का रूट की बात कर रहे हैं यार खेलते तो चारब चया करते हैं यहां से यहां से अगर देखा जाए तो जौश आगे जौश फिलिप्स नहीं जौश की बात कर रहे हैं जौश की बात हो रही है और ज vidéos फिलिप और जौनों अलग लगवाज बलेबाज जो एज अ ऑपन prepare खेलते हैं जौस फिलिप हो एज वो बाहर हुच और आप देखते हैं माजिनकी मुकाबलें बाखी बले-बाज ऑसरंगा और अब देखते हैं क्या करते हैं आज intim जा सेक्ते यहां से अगर देखा जाये तो कहीं न कहीं टॉस हो चुका है इस मुकाबले मैं प्लेंग 11 अभीतक आई नहीं यह प्लेंग 11 अभीतक आई यह प्लेंग 11 मैं से 5 minutes का बाते हैं बट अपनि इस आई बाइग बट ओफिरेंग दिखा रहा है भाई डेखो क्या होता है एक अघ्या आपको देखा जाए तो अब आपको देखा जाएगा अभी कॉले नहीं केल रहा है और इस मुकाबलेक लिखा इनदर अभी पदल जाएगा आप सब तो यह थोड़ो सा चिंता जनक विशे है यहां पर और चिंता जनक विशे के अंदर भाई यासी बढ़ी दिक्कत की बात है कि प्लेंग नावन अगर पांस मिन पहले आएगी तो हम ड्रील में टीम कैसे बनाएंगे यह तो बड़ी कन्फूजन की बात है यह से बोलना पड़े यह हमें भी बागी टॉस हो चुगा इस मुकाबले में अब देखते हैं कि इस तरीके से यह खेला होता है कि पहला हो बैसा में बताएगा मुकाबला जया वक्ति तरीके से होगा यहां पर बागी अपडेट अभी टॉस की आचुकी है और यहां से और गरन फिलिप्स के रन यहां पर देखा जाए तो ग्रैंड फिलिप पर ही जो है ग्रैंड फिलिप पर ही जो है अपडेट है बताते हैं आपको तो तोड़ी देर में बास बाई टॉस के लिए हो जाएगा मैं मिस्टर सैड है आपको सुशल मीडिया पर कांटेट कैसे करें मिस्टर शाद बाई शाद बास पूछ लेजिए बाई उनकों कांटेक्ट ज्यादा कांटेक्ट मत करिए गा नहीं फज जाएंगे कहीं है यह मिजर लीग बड़ी बड़ी अजीब सी लीग है यार पहली पर मैंने देखा है कि टॉस वैसे देखा जाए तो हर लीग के अंदर जो है पच्छिस मिनट या बीस मिनट तक का टाइम मिलता है टॉस के बाद प्लेंग लावन आने का मगर यहां पर देखेंगे तो मैस से पांच मिनट पहले टॉस अगर टॉस होने के बाद भी यह कहें कि छे बजे टॉस हुआ था और तेरह मिनट हो चुके है प्लेंग लावन आई नहीं और सब्सक्राइब कर दिया और देखते हैं क्या होता इस मुकाबले सूर्त्यार प्लेंग नावन के बारे में बिलक अठाट उपन कर रहे थे खर रहे हैं वह फिल्पी जॉष फिल्पी और फिलिप सलगा जॉष फिल्प ऑग एंग लाट फिलिप्व फिलिप लोगोंने आज तो लिए देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले में और किस तरीके से ये खेल चलता है बाकी तो देखिए अब बता देंगे कब जो है प्लेइंग लावन देगे उस हिसाब से हम भी अंदाजा लगा लेंगे मेरे इसाब से तो भाई इनोंने तो आज यहाँ पर इस मुकाबले के अंदर पूरा जो है कन्फूजन कर दिया है ना प्लेइंग 11 पता लग रही है ना इनका पता लग रहा भी है कब शालू करेंगे जी यहाँ जना ख़फू बडल हैडर गेम स्मझ लिया और टैबल हेडर गीम के अंदर प्लेइंग 11 भी नहीं देर है काहा बाद कर रहे हैं यहाँ पर ना प्लेहएंग 11 आ रहा है ना समझ में आरा कौन क्हेल ला है कोन नहीं खेल ला है यह तो बहुत कन्फूजिन की बात है और कन्फूजा गया है यहाँ पर कहीं ने कहीं इस मुकाबले के अंदर तो देखते हैं अब यहां से क्या होता है तरशुंचा यह मोगे आपकी तो अब इनका रांवरोसी लीग है यह जो भी ईलावन हो आ चुकी है प्लेइंग इलएवन जो एक प्लेइंग 11 वह चुकी है कुई टी को जिन अघ्रा एह ग्राइन फिलिपस जह वह खेल रहे हैं ग्राइन फिल्पी जो फिलिपी नहीं खेल रहे हैं मुकाबले में प्लेइंग 11 आ चुकी है यहाँ पर तो बता देंगे आपको चौज जीता है यहाँ पर सियाचलों औरकस ने पहले गेंद बाजी करें नहीं लिए चलते हैं जरा प्लेइंग 11 के तरफ जियां पहले बात करेंगे वाशिंटन फिलि फिलिपी नहीं खेल रहे हैं फिलिपी और ग्रैन फिलिप्स अलग हैं और जोश फिलिपी नहीं खेल रहे हैं तो जोश फिलिपी नहीं खेल रहे हैं उनके जगा मैथू शॉट को रखा गया है और एंड्रियाज गोज के साथ वो उपन करेंगे एंड्रियाज गोज और जो अमगतार आहमत भी खेल रहे हैं ग्रैंड फिलिपस प्रण फिलिपस प्रण मुजी के हैं। देखेंगे तो इसमें जॉश फिलिपी नहीं है उनकी जगा पे मैथ्व शॉट ओपन रखा गया है साथ में एंड्रियाज गोस के साथ और इस टीम के अंदर जस्टिन डिल की जगा पे यहां पर देखा जाए तो इस मुकाबले में डेन पिडिट जो है वो इस टीम के अंदर हैं और बस प्रिनार जो हैं व इस टीम के अंदर है साथ में मारको जैंशन, अकिला हुसेन, एनिक नौकिया, सौरव, नटवाल्कर इस टीम के अंदर है, साथ में डेन पिडिट पिडिट इस टीम के अंदर, जॉश फिलिपी नहीं खेल रहे हैं इस मुकाबले के अंदर, वहीं अगर बात की जाए अब सियाटल और के से तरफ से यहां पर कुणेंटन डिकॉग जी के अंदर है शिर्मन हिटमार श्टीम के अंदर है हैंड़िज कलासं स्टीम के अंदर है इमाद वसीम अस सिहाहन सूरयश श्वमthis किर ने स्टीम के अंदर हैं वैंट बॉन की जगा पे नुमान वर खेल रहे हैं स्टीम के अंदर में साथ में एशनमान तो यहां पर इमाद वसीम को खिलाए गया है तीम के अंदर और निर्साट पठेल की जगा पर हर्मीत सिंग को खिलाए गया है तो यहां पर इमाद वसीम फिलाए गया है तो तीन यहां पर चेंजिस को ध्याद गयुद पर फिर से सुन लिजेगा क्विंटन डिकॉक और नुमान अनुवर जहें उपन करेंगे एरन जॉन्स नहीं खेल रहे है नमबर तीन पर शर्मर हिटमार नमबर चार पर हैंडिज क्लासन नमबर पाँच पर यहाँ पर सिहनन जसूर्या खेल रहे है नमबर छे पर यहाँ पर होंगे शुबम राजनेज स्टीम के अंदर होंगे नमबर साथ पर होंगे इमाद वसीम ज्वेंट प्टोर्स नहीं खेल रहे हैं इमाद वसीम खेल रहे हैं और साथ में अगर बात की जाए तो यहाँ पर कैनन गैनन स्टीम के अंदर है एंडू टाइस टीम के अंदर है वेन पार्नल स्टीम के अंदर है और साथ में हरमीज सिंग को मौका मिला है निसाग पटेल की जगा पर तो यह है तो टीमों की प्लेइंग 11 ध्यान से देख लिजेगा और कहीं ने कहीं अगर देखा जाए जोश फिलिपी यहाँ पर जोश फि सब्सक्राइब करते हैं मगर एंड्रिया जोश को विकेट कीपिंग जहाँ दी वही है तो सब्सक्राइब कर दिए चानल को यहाँ पर और काफी अत्तक बदा दिया भाई यहाँ पर इस मुकाबले में अब लड़ना बंद कर दीजेगा बाई सब लोगों कि फिलिपी खेल रहा है कौन खेल रहा है कौन नहीं खेल रहा है यहाँ पर आचुका है ग्रैन फ्लिप्स ग्रैन फ्लिप्स ग्रैन फ्लिप्स जो है उनको आप रख लिजए प्र कि लिए मुझी के 시죠 यहां और उन्डर के लिए मुजी के हैं रिकेश वह काफी चौइस हैं तो मुजी के हैंडरी को रख लीजेगा और नुमान रहे हैं प्लेज़ जो है वह ग्राउंड के अंदर जो है वह एंटर कर रहे हैं आप भाईया इस टीम यहां तो ऐसी लीग में ना यहां पर फैंटसी लीग बनाना तो बहुत मुश्किल है इसलिए डल्टी समप जाईएगा और टीम पर खेल लीजेगा यहां पर फैंटसी टीम में पैसा क्यों बरबाद कर रहे हैं प्लेयर जो आप ग्राउंड के अंदर आ रहे हैं मुकाबला शुरू हो रहा है तीसरा मुक आपको यहां पर कहीं नहीं देखा जाए बात है रहे हैं तो बढ़ गुस्सा मान रहे हैं प्रिशन बाइचे नहीं लिग जब शुरू होती है ना तो पहले उसको हमेशा 2-3 मैच देख्या करिए क्या चल रहा है क्या पहले मैं सो चले हैं कि जाइक पोड़ होगा नहीं मुकाबला हो रहा है शुरू यहां पर 5 मिनट के अंदर भाई साब कुछ का में था टोस्त के प्लेंग लाए उन आई थी 5-7 मिनट पहले अब मुकाबला शुरू हो रहा है बहुत शुरू हो रहा है यह मुकाबला बैटिंग कर रही है वाशिंटन फिडम के टीम गेंदबा है यहां पर के अधिरल बल्ले बाज शाइद यहां पर अच्छी बल्लबाजी करते हैं अच्छी बढ़लाजी करते हैं जोंस मज़ाये गइस मुकाबले में देखते हैं किस तो तरीके सब्सक्राइब नहीं हो सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और यहां से मुकाबले की तरह बढ़े तो मुकाबला काफी बढ़े रहेगा चले लाइक करिए करें कितना बनेगा अब है अगर मैं अगर आप मुझे ही काली दे रहे हैं और मुझे से अरुन भाई कि मैं आपको जवाब दूगा यहां पर आईडी चालू दम है तो बिलकुल भाई बिलकुल चालू सबको चालू हो चुका है लाइक कर दीजाए सब्सक्राइब कर दिए चानल को मुकाबला शुरू हो रहा है यहां से और प्लेयर जो है वो ग्राउन के अंदर आ एक एक रन जो है बटोर चुके हैं स्ट्राइक पे होंगा मैथ्व शॉर्ट दायहत के बलेबाज हैं जबरदस बलेबाजी करते हैं और प्लस गेंद बाजी भी काफी अच्छी करते हैं मैथ्व शॉर्ट अगली गेंद इमाद वसीम के सामने मौजूद बलेबाज मैथ्व शॉर्ट एक सिंगल और बटोड़ते हुए यहां पर तीसरी गेंद पर स्कोर पहुसता हुआ तीन रन बिना के से नुक्सान के तीन गेंदों के बार लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिये चानल को और इंजॉय करिएगा इस मुकाबले को और यहां से और यहां पर जो है मुकाबला शुरू हो चुका है चलिशलते हैं जरा मुकाबले की तरफ एंजॉय वाई शुरू हो चुका यहां पर इमाद वसीम जो है वो गेंद बाजी कर रहे है सामने दायाहाथ के बल्लेबाज यहाँ पर मैसे शॉट ने तीसे सिंगल यह चौती गेंद खेल रहे हैं यहाँ गोज और गोज को यह गेंद बढ़िया गेंद थी इस बार कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंद पर डॉट स्कोर अभी भी तीन नंबेना के सिंग्सान के अभी दो मुकाबले होएं दोनों मुकाबले पहले बल्ले बाजी करने टीम जो है वो जबर्द स्कोर खड़ा करते नहीं है चेज करना जो है वह काफी मुश्किल रहा है मगर हमारी टीम यहाँ पर सियाटल औरकस रहीगे करें इमादवसीम ओवर की आखरी गेन लेकर चलते वें सामने है मैथ्यू शॉट यहाँ पर बोल्ड कर दिया है मादवसीम ने बढ़िया यह गेन थी और उस बढ़िया गेन पर क्लीन बोल्ड हो गया मैथ्यू शॉट जी आए बड़ा शॉट खेलने गए थे पढ़ने के बाद इस पर पूछ रहे हैं किस टीम के साथ है और इस अगर बात कीजें तो पहला जटका लग चुका है मैं तो इस शॉट तीन के दम है दोरन मना कर जो है पहला जटका लग गया है यहां पर जो है व्योशिंटन फीडम की टीम को देखना होगा नहीं बलेबास कौन आते हैं यह पर स्कोर अभी भी चार रन एक विकेट नुकसान पर तो पहले ओवर के अंदर ही यहां पर विकेट आता हुआ इस विकेट के साथ शुरुवात होती भी सियाटल औरकस के लिए स्कोर अभी भी यहां पर चार रन एक विकेट नुकसान पर लाइक करिएगा आप सो लोग सब देख अच्छा रहता है मगर यहां पर मैत्यू शॉट निकल लिए वह या निकल लिए है मैत्यू शॉट और बढ़िया गेंद बाजी जो है वह करतने जराएंगे लाइक करिएगा आप सो लो सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को जुड़त रही हमार साथ इस मुकाबले में स्क स्ट्राइक पर मौजू जिया पटकी वी गेंद लेक्ष्टम की तरफ कलाई को सर खेल दिया स्क्राइब के दिशा में एकन मिलेगा यहां पर यहां पर एंड्रियन गोस को स्ट्राइक पर आएंगे मुक्तार एहमद स्कोर हो चुका है पांच रन एक विकेट नुकसान पर सब्सक्राइब करते हैं यहां पर अगली गेंद मुक्तार नहीं मिलेगा इस गेंद पर एंड्रियाज गोस भी ताबर तोड़ बले बाजी करते हैं एक दिशनलाद दो गेंद हो चुकी है स्कोर हो चुका है यहां पर पांच रन एक विकेट नुकसान पर हिमाद वसीव ने पहले ओर में ही विकेट निकाल दिया है अब कोशिश यही है कि मुकाबला वो काफी बढ़िया हो चलिए लाइक करिए कि आप सब्सक्राइब करते ह यह चैनल को यहां पर गेंद थोड़ा बहुत हवा में स्विंग कर रहा है गेंद बास का और गेंद बाजी जहें गेंद जहें वो अच्छा करते हैं यहां पर चलिए एक बार फिर से अगली गेंद यहां पर गेंद के इस ओवर की ओवर की तीसरी गेंद स्ट्राइप काफी अच्छा जो है मिल रहा है और आसान नहीं होगा बल्ले बाजी करना मगर यहां पर यह कि जो बल्ले बास सेट होजाता है एक बड़ा स्कूर जो है बंतना जाता है एक सो प्लस अराम से होगा भाई देखो भाई क्या होता है टौपर ट्वामिक भाई मुस्तफा हुए ममन भाई जो चुके हैं हमारे साथ इस मुकाबले में लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और अपने हमने कमेंट्स है वो करते रहिएगा इस मुकाबले के लिए चलिए एक बार फिर से अगली गेंड यहां पर मुक्तार एहमत को आस्टों के बाहर ड्राइव किया उ होंगे और टीम का स्कूर जो है वो आगे लेके जाना होगा तो किस तरीके का स्कूर जो है वो खड़ा करते नजरा आएंगे वो देखने लिए बात रहेगी चलिए एक बार फिर से अगली गेंड यहां पर कैमर्ण के बाहर ये गेंड अपील जरूर करी यहां पर वाइड क को दिया है कि वेन पार्नेल खुद भी गेंड बाजी के साथ क्योंको नई गेंड के साथ काफी बढ़िया जो है गेंड बाजी जो है वो करतना आते हैं अब देखते हैं क्या करेंगे इस मुकाबले के सूर्थिहाल में किस तरीके से खेल चलेगा एक बार फिर से कैमर्ण ग एक लिए करते हुः मुकतार को Like इंड आत एंग और यहां जो पर जो तुक है एन்स ट्राइक पर और अंड्रियस अंड्रियस जिढ वह आ चुक हैं बलेबाजी करने के लिए आप ओवर की पांच वी गेंड is एंड अहां पर और ऊवर की 5 वी पर फिल एंड्रियाज गोज यहां पर अक्षे पाउल बाई जुड़े हैं लवी भाई लवी ब्रो अक्षे बाई जुड़े हैं हमारे साथ इस मुकाबले मौसम बिल्कुल साफ है होड़ी सुरू हलकिल के शाम की रोश्णी जो है ग्राउंट पड़ रही है और शिरुवात में दूस चुकी है 12 रन ही फिकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है वाशिंटन फ्रीडम का और एंड्रियाज गोज के बात की जाए तो तीन चार गेंद में तीन रन में खेल रहे हैं एक पर फिर से गेंड लेकर चलेंगे एंड्रियाज गोज को यहां पर गैंड बाजी क्या यहां और चौका मिलता हुआ इस गेंद पर शौके के साथ ओवर की समापती होती हुआ एक महंगा ओवर कहीं ने कहीं कैमिन गेंद का साथ रुनाया जा रहा तो और आखरी गेंद पर चौका जड़ दिया है यहां पर स्कोर पहुचता हुआ अब आगे के तरह बढ़ता हुआ स्कोर स्कोर हो जाएगा इसमापती हुचका है तो लाइक करिए का आप सब्सक्राइब कर दिये चैणल और जूर जाहिएगा हमारे साथ आखरी जी हाँ आखरी के इंद पर चौका जड़ा है हाँ पर देखने भात रहेगी किस तरीके से एक खेला होता है चलिए एक बार फिर से चलते हैं ज़रा मुकाबले के तरह वेन पार्नेल आये हैं तीसरा और करने के लिए इमाद वसीम को रोका गया है वेन पार्नेल आते विए कि इन बाजी करने के लिए मुकतार एहमद होंगे स्ट्राइक पर यहां पर दूसरा जटका लगता हुआ वाशिंटन फ्रीडम की टीम को दूसरा जटका लगता हुआ यहां पर और सूलर रंड दोविकेट नुकसान पर रिव्यू नेने का समय है पर मुक्तार एहमद सोचता गेंद बाहर निकल जाएगी पर पढ़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई और जाके पैड से तकराई है और मुक्तार एहमद जो है पविलियन जाते हुआ जियां दूसरा जटका लगता हुआ यहां पर वाशिंटन फ्रीडम की टीम को पंदर ट्रीटी ब्लास्ट में अभी तर्टी ट्रीटी ब्लास्ट में एंड्रू टाई और वेंट पार्नल दोनों जहें वह काफी अच्छी गेंद बादी जहें वह करते नजरा है और अच्छे विकेट चटका है मगर यहां में मुक्तार रहे माद लबीड़ आउट होते वे लब अच्छान पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कूर हो चुका है और धबाओ में वाशिंटन फ्रीडम की टीम देखते हैं नहीं बले बाद कौन आएं क्या मूजी के हैं हैं बले बादी करने आएंगे यहां पर यह देखने बात रहेंगे लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्र बले बादी करने के लिए को खेलने की कोशिश भी नहीं कि मगा रिव्यू लेते तो शायद बच जाते रिव्यू लेते तो शायद बच जाते मुक्तार आमस के गेंज है वह स्टम को मिस्स कर रही थी यहां पर यहां पर भाई अमन गुपता जी रहे हैं और नाम दिवाकर मिश्व है मैं दिल्ली से सब्सक्राइब करें चलते हैं जाए जरा मुकाबले साइब अपना स्कॉर कार्ण सब्सक्राइब अपने आप सही जाता हमें जोर्त भी नहीं पड़ती है यार कहां से खेल गया यहां पर फिल्पी जो हैं वह बाहर हो चुके एक पर फिर से यहां पर अगली गेंद इस ओव और के जीएं दो वलग अतर वाइड कर चुके हैं यहां पर और फिर से आपर ऑस्तुम पर यह गें थी दूसरी गें जीयां ट्राइब किया है उस गेंद को फिल्टर मौजूद कोई रण नहीं मिलेगा यहां पर देखा जाए तो छे रर्न आ चुके हैं पहले कि वाइड फ फिलिप को चलिए बेज़े कि ताबर्तोर बल्ले बाजी करें यहां पर वन पार्नल की फुलन की गेंट है सीधे बल्ले से खेला जरूर है गेंट जाएगी मीड़ाफ की दिशा में और यहां पर कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंट पर 22 रन मन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर 23 गेंदे हो चुकी है बाई एंट्री कब लेनी है बाई मुस्तफा बाई एंट्री अभी ले लो जमर जी ले लो आप सियाटल औरकस को जिता रहे हैं अच्छी और मिल जाए तो वहां पर एंट्री ले लीजिएगा बागी जब एंट्री मिले मिले आपको तब ले लीज ग्रेंड फिलिप ने स्कोर हो चुका एंटाइस रंद दो विकेट नुकसान पर दो दसनलों चार गेंदे हो चुके हैं वैंट पार्निल का यह वर थोड़ा सा महंगा जाता हुआ बारण आचुके हैं सोवर से विकेट मिला जरूर था एक और उसके बाद जो है ग्रैन फिल बिल्कुल मिलेंगे मुप्ता भाई मुस्तफभा इंट्री वाई बिल्कुल दादिया है गौस खेलेगा क्या पचास भाई मुझता पचास तन मारत बल्ले बाजी अच्छी करते हैं हाँ बाई मैंति शौड का नाम नहीं था मगर जौश विलपी की जगा पर उनको रखा ग फुरल रंद की गेन थी यह पांच वी गेन इसको ड्राइब जरूर किया मिड़ॉफ की दिशा में फिल्टर मौजूद है कोई रेंड नहीं मिलेगा इस गेन पर 23 तरन बन चुके है दो विकेट नुकसान पर 25 गेन चल रही है बाई विकेट कीपिंग कौन कर रहा है डिकॉ औधिशा में बाउनरी मिलती यहां पर चौका मिलता हुआ ग्रेन फिलिप्स को और ग्रेन फिलिप्स के इस ओवर में जरुदिया एक और चौका स्कोर होता हुआ स्ट्राइक पे होंगे अब गोज एंड्रियास गोज और गेंदबाजी देखते हैं कौन करें पावर प्ले के तीन और और बचे में ग्रैंड फिलिप तो आते ही थोड़ सा आतंक समझा दिया है पांच गे तुम्हें के खेल रहे हैं चक्का चौका लगा है वेन पार्निल के लाज़ी पार्निल का महेंगा और सुल्ण इस वर से करेंट अभी विशानल 6-7 की सर्फेस काफी बल्लेबाजी करने के लिए आप समझाव के बल्लेबाजी करेंगे हैं और यहां से मुकाबले में काफी अच्छा स्कूर बंतर न दा सकता है आप देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थ या लाइक करिए आप सब्सक्राइब कर दिए चानल को सुबह के बज़ रहे हैं यहां पर छेचालिस और मुकाबला काफी बड़े चल रहा है चले देखते हैं अभी क्या होता है अन्योंने बल्लेबाज हैं पिनार हैं जैंसन है मगर यहां से ग्रैंड फिलिप्स को लंबी पारी खेलने होगी आपको भी जंगा सुचिकार बाइब आपको क्या बता है वाल संगेज बाइक के और से शटल पर बिल्कुल सही कह रहे हैं गोज ने मगर गेंड जाएगी सीधा मिड़ोफ की दिशा में फिल्टर मौजूद कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंड पर बत्तिस रण मन चुके हैं दो विकेड नुकसान पर एंड्रियाज गोज यहां छे गेंड में साथ नमनाग खेल रहे हैं एक बार फिर से अगली गे गेंड इमाद वसीम के इस ओर की चौतर दूसरी गेंड सामने है गोज इस बार मिलेक्स्टम पर यह गेंड ती सीधे बले से केल दिया लॉंग ओन के दिशा में एक रण मिलता हुआ इस गेंड पर इस एक रण के साथ यहां पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कूर पहुसता हु इमाद वसीम एक पर फिर से गेंड लेकर चलेंगे ओवर के तीसरी गेंड सामने है ग्रैंड फिलिप इस बार इमाद वसीम की यहां पर आउस्टम के बाहर यह गेंड ती ड्राइव जरूर किया ग्रैंड फिलिप ने कोई रण नहीं मिलेगा तैस रण दो विकेड नुक्स स्ट्राइक पर मादिशूद बलेबास यहां पर लेंट फिलिप को अगली गेंड इमाद वसीम के इस सोवर की लै्ष्टम के बाहर यह गेंड थी अंपायर ने वाइड खडार दिया इस गेंड को जियन लेकर इस वाइड कार दिया एक करन आर जूडदा हुआ यहां पर वाशिंटन फ्रीडम के खाते में लेटेस नेशनल में जूट चुका है नो बैट सुन फॉर दिस गेम बिल्कुल सही बात कह रहे हैं भाई फेवर्ट टीम जैब चेस कर रही है देखो चेस होने चांसे जहां वो रहेंगे आपर राहूल मोरे भाई कह रहा है बीस ओर में लेकसी बाई करें कहां लाइज देख रहें सर्जी आप डेल्टीन सब्सक्राइब लाइज दे सकते हैं लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइज चाम पर लिए गेंट फिल्टर नीचे आएंगे जी नहीं स्कुर्ण पर कोई भी फिल्टर मौजूद नहीं हाँ पर चौका मि लेगा इस गेंद पर चौके के साथ स्कुर्ण पहुस्ता हुआ यहां पर वाशिंटन फीडम का अरतिस रन दोविकेट नुकसान पर तीन देशनलों पांच गेंदे हो गई हैं ग्रैन फिलिप जो हैं वो आठ गेंद में चौदर नमना कर खेल रहें और जबर्दस सब्सक्राइब यहां से डोविकेट नुकसान पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कूर है स्ट्राइक पर होँगे अब घ्रैन फिलिप्स और देखते हैं पांच वा ओवर ले कोन आता जिए क्या एंड्रिव टाई को भी लेकर आएंगे क्या बल्लेबाजी करने के लिए देखना होगा है यहां पर चलते हैं जड़ा मुकाबले की तरफ और सौरफ सिंग भाई हार्दिक पांडिया कहां है घर होंगे अपने अराम कर रहे होंगे अब घर में खाना होना खा रहे होंगा आम से इंजॉय कर रहे होंगे बागी तो अर्थिक पांडिया मुझे ने पता कहा है एक्चुली वह फाइनल के बाद तो मैंने भी देखा नहीं उनको आई पिल फाइनल के बाद और तो चली चलते हैं जड़ा मुकाबले की तरफ अब गेंदबाजी करने के लिए अब गेंदबाजी करने आचुके कैंट जो है पहला और गेंद पहली गेंद फिलिप हैं ट्रायक पर लेक्ष्टम पर यह गें थी खेल दिया उसको फाइनल की दिशा में अब देखना हुआ कि इन पैटस लगई कि यहां पर अंपायर के दो विकेट नुक्सान पर चार तस्वलन एक गेंद हो चुकी है जी यहां बल्ले से लगी थी यह गेंद और फाइनले की दिशा में निकल गई यह गेंद चार रन के लिए तो कैमरें गेंद का यह और भी चोके के से शुरुआत हुई है यहां पर गोज आउट करो भाई बिल्कुल देखो क्या होता है और आउट करते हैं कि नहीं चलिए एक पर फिर से कैमरें गेंद की और की अगली गेंद इस पर हलका तो से पुश करकर मीड़न की दिशा में यह एक रन लेते हुए यहां पर जो है जो है ग्रैन फिलिप्स जहां सिंगल टोडते हैं स्ट्राइक पहते हुए गोज जो जानते हैं ग्रैज घेंड खेलिए अंड्रियासम चाया उनका साथ देना हैं सिर्फ और एंड्रियाज गोज और स्ट्राइक पर आते वे ग्रैन फिलिप पाउर प्ले अच्छा जा रहा है दो विकेट्स जरूर खोले हैं मगर पैंतालीस रंड जी यां पैंतालीस रंड जोड लिए हैं अब वाशिंटन फीडम की टीम ने तो शुरुआत में अच्छी कहूंगा क्य पैंच्वा ओवर चल रहा है अब देखते हैं किस तरीके से गेम चलेगा चले देखते हैं यहां से अब ग्रैन फिलिप बारा गेन में बीस अरुना के खेल रहे हैं आज आते ही थोड़ा सा आकरामक शैली की अब लेबाजी यहें कैमरन गैनन के ओवर की पांच भी गेन स्ट्राइक पे हैं अब ग्रैन फिलिप से पटकी भी गेन पुल की आए गेन हवा में है क्या फिल्टर नीचे आएंगे जी हां फिल्टर नीचे आते वे और ग्रैन फिलिप यहां पर अपना विकेट गव आते वे जी हां हैं रिच लासन ने पकड़ा है कैच और ग्रैन फिलिप जी है वो आउट हो गए इस मुकाबले के अंदर बड़िया बल्ले टॉपेश लगा और गेंद हवा में गई और मिड़न के मिड़न फिल्टिंग कर रहे थे हैंडरिज क्लासन और हैंडरिज क्लासन ने कैच पकड़ा और विकेट गया यहां पर ग्रैन फिलिप का तो यहां पर तीसरा जटका लगता हुआ और वाशिंटन फ्रीडम की टीम को चारदर सुन फांच गेंदों के बाद पैंतालिस रण तीन विकेट नुकसान पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कोर है ग्रैन फिलिप यहां पर तीरा गेंदों में बीस रण बना कर पवी लेंद जाते हुए अब गबतान वाशिंटन फ्रीडम के अब मूजी के हैंडरिकेज आते हुए जी हां मूजी के हैंडरिकेज आते हुए अब जिम्मेदारी होगी उनके उपर कि वह एक बड़ी पारी यहां से खेले मगर क्योंकि अब ग्रैन फिलिप का कैंज यहां पर गेंद बाजी करी है यहां पर कैमरन गरन ने चले देखते हैं अब क्या होता है इस सब्सक्राइब कर दिए चानल को इंच्वाइक करिएगा इस मुकाबले को मुकाबला सूपर से भी उपर रहने की उमीद है अगे देखते हैं क्या होता है आप चले चलते हैं जरह मुकाबले की तरफ कैमरन कैनन के अगली गेंद इस बार मुजी के हैंरी के स्को और एक डॉट गेंद स्कोर अभी भी 45 रन तीन विकेट की नुक्सान पर वांच ओवर जो हैं वो समाब तो चुके हैं और पावर प्ले का अभी भी आखरी वर बचा हुआ है तो आखरी ओवर में अब किस तरीकी की बले बाजी रहीगी वह देखना हो कि यहां से अभी भी 90 गेंदे बच्ची हैं और 90 गेंदों में अगर मान के चलने तो एक सो एक सो बीस से सो तीस चाहें कि बनाने के लिए इसके लिए अब मुजी के हैं और एंड्रियस गोस को द दस ओवर तक कोई विकेट नहीं गिरने देना है और रंस बनाने हैं आप दो देखते हैं किस तरी बनाते हैं एंड्रियस गोस जो हैं और वो तैयार है यहां पर बल्लेवाजी करने के लिए और यहां पर मुकाबला जो है वो काफी रहेगा बाई शौट खेला था शौट फिच गेंद पहले शक्का भी लगाया था वेन पारनेल को मगर यहां पर थोड़ा सा फजग है पूजा सरोज भाई करें स्कोर क्या बनेगा भाई भी सोर में अब डेड़ सो लग रहा भाई भी सोर में भी चलिए अगले वेन पारनेल के ओवर की प बड़ा शौट एंड्रियाज गोज वह लगाते हो नजर आएंगे यह देखना होगा एंड्रियाज गोज अभी तक खामोशी से बल्लेवाजी करते नजर आएं दर्सकित में नौरम नाकर वेन पारनेल के अगलिकें पटकी भी गेंदेगा फिर से कलाईयों के सेरा खेला है नाकि वाशिंटन फ्रीडम की तरस से जिसाब से वो रणिंग बिट्वीन रही हाँ ना हाँ ना वाशिंटन मुझे के हैंड्रिकेज आपस तो दोड़ चुके थे मगर वापस जाते वे फिर वापस जाते वे बज गए यहाँ पर की डायेट हिट ने तक डायेट हिट होता तो शायद पविलेन जाना पड़ता है यहाँ से तो स्कूर अभी भी जी हाँ स्कूर अभी भी स्टेबल है तीन गेंदे हो गई है यहाँ पर 45 रन तीन विकेट नुकसान पर स्कूर हो चुका अगली गेन चौती गेन यहाँ पर यहाँ पर एंड्रियाज गोस को पठकी भी इस पर सब्सक्राइब कर दिया गेंद को डीप मिटी जाती बाउंडरी दिशा में मगर दो ही मिलेंगे इस चैने पर जीए ढोरन मिलेंगे इस केंद पर सेंतालिस रण बन चुके एप इस तरीके से के चलते नज आएगए गेंद बाजी जेह ची कर रहे हैं और मगर एंड्रियास गोस भी काफियत तक साथ देते हो नजर आ रहे हैं यहां पर सेटल और करसका जैसे मैंने कहा था वैसे ही तीन चार दफ़ा चाल तीस सब्सक्राइट मिला है भाई बिल्कुल सभी बात भाई वेन पारनल के अगली गेन इस बार सामने हैं एंड्रियास ग लगा सकते हैं यह देखने बात रहेगी यहां पर वाशिंटन पर क्यों ले रहे हैं इनके यहां विकेट गिर रहे हैं यहां से देखते हैं अगर बात की जाए तो समाप्त हो चुके हैं और आखरी गेन पर भी कोई रण नहीं आए तो दो रणा है सब पावर प्ले के आखर की ओवर के अंदर सेंतालीस रण बन चुके हैं तीन विकेट नुकसान पर और वाशिंटन फीडम का स्कूर है अब हैं यहां पर यहां पर यहां पर जगर बात की जाए मूजी के हैं वह स्ट्राइक पर होंगे अब देखते हैं कि इंदबाजी जो है वह कौन करेगा इस मु चलिए देखते हैं यहां से क्या होता इस मुकाबले का सूर्थिहाल और किस तरीके सागी गेम चलता है यहां पर यहां पर मुजी के हैं अपना खाता खोलते हुए खाता खोलते हुए मुजी के हैं रेके इस गेंद पर और स्कूर आगे बढ़ाते हुए जियां अर्टालिस तरन बन चुके हैं तीन विकेट नुकसान पर चे दशमलव एक गेंद जियां चे दशमलव यहां पर एक गेंद जो हो चुकी है क्या रन बन पाएंगे इस हैं जियां सामने और मौजूद बल्लेवाज हैं यहां पर अब और बड़ा शॉट केल च्यौका बटो रहा है जियां चौका बटोरा है इस गेंद पर शौके के साथ स्कूर जो है वह आगे बढ़ता हुआ जियां एक और बाउंडरी मिलती भी यहां पर एंड्रिया जोस को और पचास रन पूरे होते हुए वाशिंटन फ्रीडम की टीम के बावन रन तीन विकेट नुकसान पर छेटेशनलों दो गेंदे हो चुकी है एंड्रू टाई के दूसरी गेंपर चौका बटो रहा है चलिए एक पर फिर से ओवर की तीसरी गेंड यहाँ पर एंड्रियास गो जो है वो आगे बढ़ाया जाए अब देखते हैं क्या करेंगी क्या करेंगे वहिया किस तरीके से खेल को आगे लेके जाएंगे यह देखना होगा लाइक करिए का आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिये चैनल को और जुड़ जाएक हमारे साथ यहां से प्यूश भाई जाते हैं एंड्रियास गोष सात रना चुक है इस ओवर से चब्वर न बंचुक है तीन विकेट नुकसान पर चार गेंदे हो चुक है एक पर फिर से एंड्रियू टाइक एगली गेन पाच वी गेन एंड्रियास गोष को एक सिंगल और बटोरते हुए यहां पर पच्पनन बन चुक हैं तीन विकेट नुकसान पर चेटेशलनों पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त मूजी के हैं रिकेज तीन गेंदों में दोरन बनाकर खेल रहे हैं अब मूजी के एंड्रिकेज को एक बड़ी पाली खेलने हुए क्यार ग्रैन फिलिप भी आउट हो गय रहे है और मूजी के एंड्रिकेज को कोशिश करनी है कि यहां से एक बड़ी पाली खेले और टीम का स्कोर जो है वो आगे लेके जाए हैं फुल वेलंद की एक और डोरन मिल जाएंगे हाँ पर दोरन मिलते वे इस गेंद पर इस दोरन के साथ साथ ओवर जो है वो समापत हो चुके हैं सतावन रन तीन विकेट नुकसान पर और वाशिंटन फ्रीडम का स्कोर है करेंट रन रेट आर्ट चल रही है और तेरह और बचे हुए हैं भी भी इस पारी के दिखते हैं तेरह और में कितना मनेंगे स्ट्राइक पर होंगे एंड्रियास गोश जो की 17 के दो में 17 नमागर खेल रहे हैं दो चौके जरूर लगाए हैं अड्रियास गोश ने और अब देखते हैं किस तरीके से खेला हो भे कि पहला हो भे असमें बताया क्या होता है इस मुकाबले का सूर्तिहाल लाइक करिएगा आप सो सब्सक्राइब कर दिए चानल को और डेल्टिन सेवन आप के साथ जूर जाईएगा यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचे में पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करिएगा और डैल्टीन सेवन आप के साथ जोड़ जाएगा जहां पर मिनमम डिपोजिट जो है सरफ सौ रपे का है मिनमम जो बैट है सो दस रुपे की है और पहले डिपोईट करने पर आपको जहे हैं यहाँ पर बोनस जिस मिलते हैं और अच्छी बात है कि डिल्टीन सवन एप के उपर आप सारे मुकावल लाइदे साइए जाए करता है यह लिंक है डिस्क्रिप्शन में चैकर दिया है उस लिंक करके पनी ID क्रेट करिएगा स्कीन पर और यहाँ पर टोटली एक्सचेंज है लॉसकर कर सकते हैं दोड़न टीम पर अब गेंद बाजी करने के लिए हरमीत आ चुके है जिएहां हरमीत की पहली गेंद थी कट किया थो उस घंड को अंद्रियाज गोज ने सिंगल प्यटोर हा था रिस्ट्राइक पर है मुजी के हेंड पर जिए आमुजी के हैं रिकेज होंगे स्ट्राइक पर हरमीद के वर के अगली गेंद ऑस्टम पर ये गेंद धीमी कती से डिफैंस कर दिया इस गेंद को मुजी के हैंडी के वर कीज ने कोई रण नहीं मिलेगा प्रिंस साहू भाई डिल्टी जान ट्रस्ट्ट है क्या और इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आंगे अंडुज गोज 19 रन बन चुके हैं तीन विकेट नुकसान पर साध दिसलुद तीन गेंद होगे हरमीद सिंग कर रहेंगे अंडी बाजी हरमीद सिंग के ओवर की अगली गेंद एंडुज गोज को जी एंगबर फिर से बढ़ से ऑस्टंग के तरफ ये गेन ड्राइव किया यहां पर कवर के दिशा में फिल्डर मौजूद कोई रन नहीं स्कोर अभी भी 69 रन 3 विकेट नुकसान पर यहां देखा जाए तो आठ हुआ ओवर चल रहा है जी यहां पादी का आठ हुआ ओवर चल रहा है यहां पर सामने मौ समापती हुए अच्छा ओवर आया तीन रन आयस ओवर से साथ रन तीन विकेट नुकसान पर आठ ओवर की समापती के बाद एंड्रियाज गोस्ट जो हुआ भी 21 गेदों में 19 रहे हैं अभी 72 बची है इस पारी की और 72 गेंदों के अंदर अब कितने नन बनेंगे यह देख मकाबले को हsınız इंजा है करते रहिए है शुरुबाद जो है उस तरीके से नहीं हुई है यहां पर वॉशिंटन फ्रीडम की टीम को तो देखते हैं यहां से वॉशिंटन फिढ़म की टीम किस तरीके से खेले के आगे बढाती है चली है गहां से गयंदबाग्यटशी परने के आठ दसनला एक गेंद हो चुकी है नवा ओबर कर रहे हैं इमाद वसीम और इमाद वसीम की कोशिश यही है कि मुकाबला जो है काफी बढ़ी रहेगा चलिए एक पर फिर से इमाद वसीम के ओवर के अगली गेंद दूसरी गेंद सामने हैं मुजी के हैं यहां पर गोस के बीच अच्छी पार्टनर्शिप बन रही है मगर अच्छी बात यह है कि दुनों पर लिबाजों को एक लंबी पारी जो है पर फिर से अगली गेंद यहां पर एंड्रिया इसको शॉट आफ लंड गेंद थी इसको पूल किया है मगर गेंज जाएगी मिडविकिट दिश्चा में एक और और मिलता हुआ इस गेंद पर और मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रंड के साथ स्ट्राइक पर आएंगे मूजी के एंड्रिकेज अगर यहां से आकस की चीम को कुछ कमाल करना है तो सबस्भादे मूजी के हैंड्रिकेज को पर पर फिर से फिल्म की गेंद क्राइक उसार्य टेलाया है मिडविकिट दि का थारी मादवसीम के और चार सिंगल इस ओवर में आने चाहिए आपके टेलिग्राम चलन नहीं है कि अब बिल्कुल भाई नहीं है प्रिस्पाइट में टेलिग्राम नहीं है और इंस्टाग्राम में जूड़ सकते हैं वहां जाए मुझे फॉलो कर सकते हैं वहां में साथ ज सामें खेला जरूर है फिल्टर माजूद एक और डॉट गेन लगतर आखरी दो गेंदे जहें वह डॉट होते हो नजर आई हैं चौंसर टर्न बन चुके हैं तीन विकेट नुकसान पर नौवर समाब्द हो चुके हैं और इस नौवर के साथ नौवर के साथ यहां पर स्ट् सब ब्रेक लेंगे दो मिनिट का और जुड़ते हैं फिर लाइव एक्शन में लाइक करिए सब्सक्राइब करिए इंजोई करिए इस सु मुकाबले को करिए करिए समारी में अधने लाइबे लाइब दझार्ड़ में नौवर के साथ च्छोवर कि यहां लाइब करिए साथ कि लेंगे यहांиной हो चाईबके लित पना हैं कि उनते हैं इस नौवर को झाल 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 तो यहां पर अब टाइम आउट यहां खत्म हो चुका है दोनों प्लेयर्स जो हैं फिर से अब बलेबाजी करने के लाए है हरमीत के सिंग के हाथ में गेन थमाई गई है अब मूजी के हैंरिकेज होंगे स्ट्राइक पर अब देखते हैं किस तरीके से खेल चलेगा यहां पर पहली गेंद इस ओवर की सामने मौजूद बलेबाज मूजी के हैंरिकेज बड़े शॉटों की दरकार रहेगी मूजी के हैंरिकेज अर्मिस सिंग के गेन कदमों का इस्तमाल किया मूजी के हैंरिकेज ने गेन को ढकेल आए यहां पर कवर की दिशा में गेन जाती भी बाउंडरी के बाहर चारण के लिए पर यहां पर चौका मिलता हुआ इस गेन पर यहां पर यहां से देखते हैं किस तरीके से चलेगा भाई भाई मेरे को 45 के कर लॉट भाई की बात मान के बाई कहां सुनते हैं आप प्यूज बाई अगर हमारे मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रण के साथ जी हा इस एक रण के साथ यहां पर स्कोर आगे बढ़ता हुआ 69 runs, loss of 3 wicket जी हा, 69 runs, loss of 3 wicket दसवा ओवर चल रहा, भी तक अराम से बल्ले बाइज चल रही है अब फिर से मुजी के हैंडिकेज को यह slower one gain थी आपकर यहां पर एंडियास गोश को slower one gain थी सिंगल बटोर लिया है, स्कोर अभी भी 70 run तीन विकेज नुकसान पर 9.11 तीन गेदवा खेल हो चुका है समाप्त, स्ट्राइक पर है मुजी के हैंडिकेज और इस ओर में अभी तक 6 रना चुके हैं दा सुबावर चल रहा है और अभी तक देखिए समहल के बल्ले बाजी कर रहे हैं दोनों बल्ले बाज शायद कोशिश यही है कि यहां से मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहे गया आप चली चलते हैं दिल और दिमाग का फॉर्मुला से बोल रहा हूँ ओके भाई फॉर्मुला क्या फॉर्मुला दिया है भाई आपने जंगा सुचिकार भाई देखे मैं आपको बताऊ आप सब लोग बोल रहे हो कि भी लॉस होगा आप लॉस बताऊ इंसान को खेलने के लिए ऐसा कर देता कि वह आख बंद करके खेलता है आप लोग पहली बात तो जिन्दगी में अगर जीतना है तो शेशन खेलना चोड़ दीजिए अगर बचके रहना है क्योंकि शेशन में मैच में आप देखके समझ सकते हैं कि किस टीम के ऊपर कहां पर आप खेल सकते हैं कौन सी टीम बहतर है आप और जातर क्या सोचते हैं कि छोटे पैसे से बड़ा बड़ा प्रॉफिट कमाएंगा और कई लोग तो बहुत गलत जगा खेलते हैं अगर आपको खेलना है एकेशेंज पकड़ी और उस पे खेले कि उस पो लाउस कर बोक्सर कर सकते हैं मैस से पहले दोर याद रखो याद रखका वह लॉस कभी भी कवर नहीं होता जो कवर करने खेंग है कवर खुद गये उनकी कवर करने वालों कि कितने लोग बताइए बचाने को भूल जाई है से स्टार्ट कर जी अब कल रात अब रात होगी हां पर तो फ्रेश डे पो फ्रेश डे को फ्रेश की तरह का एक दिन का ब्रेक लीजिए उसके बाद हो जाए उसके बाद जो है कहीं ने कहीं हो जाएगा इस मुकाबले में कवर कवर नहीं होगे तो कम सब्सक्राइब कुछ अर्णिंग हो जाएगी इस चीज़ से अगर खेलिए का में से यहां पर एक्सचेंज पर नोविता भाई इस शक्के के साथ स्कूर आगे बढ़ता हुआ जिया 79 नंस लॉस ओ त्री विकेट एक और बार शॉट अफ लेंद गेंद करने गए यहां पर पुल किया इस गेंद को एकतर मीटर की बार्णरी कैमरन गरन के इस ओवर के अंदर अगली गेंद दूसरी गेंद मुजी के देखना हो किस तरीके से खेलेंगे लॉस कबर कभी नहीं होता है बिल्कुल बबलु कुरेश्य भाई बिल्कुल सही क्या है फर्स्ट मैच में लॉस हो गया कोई बात नहीं कूल बाइंडिट से खेलिए गा कई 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 आप नोट करेंगे कुछ लीगों के अंदर जो है एक दिन में मुझे इतना ही खेलूंगा तो वाई बैटर रहेगा आपके लिए कि दियार तीन सो पैसर दिने मैच है एक फिर स्लोर वन गेंट कलाई को सारे खेला है एकर मिलेगा इस गेंद पर 170 रन तो पक्का है मैंने तो इसमें पहले मैंच में 30,000 जीते वाई बिल्कुल हो चुके है अर असी रन तीन के दिनक्सान पर दर्स दर शाहनलों टीन गयने हो चुकी है और मूजी के हैं और यहां पर एंड्यास गोश के साथ बढ़्या रहेगा यहां बज पर शॉट खेला एंड्रियाज गोज ने यहां पर बड़ा शॉट है यह गेंज जाती भी बाउंडरी के बाहर यहां पर एक और चौका मिलता हुआ चौका नहीं चौका है चौका नहीं चौका है कि टपा पहले खा गया था और यहां पर चालू कर दिया यहां पर देखना होगा एक बार फिर से यहां पर किस तरीके से गेम रहता है पर फिर से अगली केंज अस्टों के बाहर पढ़ने के बाहर की तरफ निकली है कोई रण नहीं मिलेगा इस केंद पर स्कूर अभी भी चौरासी रण तीन विकेड नुकसान पर दस दसलों पांच गेंद हो चुकी है पर फिर से ग्यारावर के समापती के बाद अब चौरासी रण तीन विकेड नुकसान पर वशिंटन फीडम का स्कूर है स्ट्राइक प्रती ओवर के हिसाब से रन बटोरने होंगे यहां पर और मुकाबला जो है काफी बढ़िया रहेगा यहां पर पाई किस टीम पर एंट्री लिने चाहिए भाई में यही कहूंगा कि यहां पर श्याल्टर ऑकस के तरफ से जी यहां यहां पर क्या नाम है मैं न टीम के साथ रहेंगे यहां पर और यहां पर कहीं ने कहीं है और यहां पर चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ जेखते हैं यहां से अगले 54 गेदों के अंदर किस तरीके से खेल होता है आपको सब्सक्राइब कर लिए मैंने तरह इंक दिन स्यादव भई धन्यवाज सब्सक् यहां से बात की जाए 85 रइन बन चुके हैं तीन विकेट नुकसान पर देखो मैं सबी लोगों को यहीं बोल रहा है और फिर से ध्यान से सुन लेना मेरी बात को अगर आप बड़ा भाई मनों छोटा भाई मनों किसी को नंबर शेयर मत करना मैं तुरंद ब्लॉग मार क्योंकि बिकॉस नंबर लेके लोग फिर पैसे लूटते हैं फाइदा कुछ नहीं है देना कुछ नहीं हार की चार गाली और सुनोंगे तो वह लिकाहनी है यहां पर क्योंकि सो परसेंट कोई प्रेश्टन नहीं दे सकता कि आज मैच में होने वाला क्या है तो आराम से सब्सक्राइब नहीं होती है सिर्फ अपने तरीके से लोग चलते हैं आप और अगर बात की जाए तो मुकाबले की तरफ जो है आगे बढ़ लीजे का यहां पर अगे बढ़ देखते हैं किस तरीके से खेला होता है और यहां से किस तरीके से गेम चलते नहीं जाएगा लाइक करिएगा आप सो लोग यहां पर और जुड़ रहे ही हमासे इस मुकाबले में एक फिर से श्लोर वन गेंद है और यहां से इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर अगे हैं अगे हैंड्रियाज को स्कोर हो चुका एटिनाइन रंस लोसो त्री विकेट ग्याद सुलो ग्याद सुलो पांच गिंदवा खेल हो चुका है सम्मा आपते एक बार फेर से यहां पर अब देख पर हैं प्रसेंट मिल जाएगी लगाने बले से अब कौन पैसे वाल कोशिश यही है दुरों बल्ले बाजो की बड़े बड़े शॉर्ट खेले जाएं चलिए एक और विकेट गिरता हुआ यहां पर एंड्रियाज गोज वो कैच आउट होता है अर्बिसिंग के ओवर की आखरी गेन थी यह बारे वे ओवर की थोड़ सा कदमों का स्तमाल के अब मुजी के हैं अब देखते हैं नहीं बल्ले बास कौन होगे देखें मार्को जैंसन भी बल्ले बाजी कर लेते हैं बड़े बड़े शॉर्ट से हो खेल सकते हैं आप देखने बात रही किस तरी से गेंग चलता है 179 यह नौट प्लीज भाई 170 भाई मेरे साब से तो नौ अब देखते हैं किस तरीके से खेला जो है वह आगे बढ़ता है इस मुकाबले का अभी भी आठ वर बचे हैं अगर सी रन और जोड़ते हैं तो तब जाकि कम से कम 169 तक पहुसते हैं और गेंदबाजी के लिए भी आइंडू ट्राई की और बच्चे हमें बहन पानल के दो 12 का है अब देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे एक पर फिर से बड़ा शॉट केला मुजी के हैंरी केस ने गेंद हवा में है क्या फिल्डर नीचे आएंगे क्या लीजिए को यहां पर विकेड गिरता हुआ मुजी के हैंरी केस भी पवेलियन जाते हुए और दूसर यहां पांच और शॉट का लगता हुआ यहां पर वाशिंटन फ्रीडम के टीम को जी हां यहां से अगर बात की जाए तो एक बड़ा शॉट खेल ले गए मुजी के हैंरी केस फिल्डर ने कोई गलती नहीं करी कैश पकड़ा और मुजी के हैंरी केस यहां से पविलियन जाते यहां पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कोर है और यहां से अब 47 गेंदे बची है लेजिए अब लग रहाता है 170 वालों के भी हो गया होगे काम तमाम मनीश भाई जुट चुक है गुद निउस भाई या गुद निउस तो दीजे भाई विकेट आया है मुझे जब यह कीन होता हूँ बाकि अंदाजा लगाता हूँ अपनाम अपना काम मन जाता है और यहां से अब विकेट जाते हुमार को जैसे हुआ है नोट बोलने से पहले मैं बड़ा ही बच्छा नाम रखा जैशीन भाई और ऐसी हरकते पसंद नहीं आए मुझे मुझे पसंद नहीं भाई मैं त खेलते हैं और खेलते रहेंगे मैं तो बस अपने अनलेसिस दिये और निपट ली है मुझे के हैं कर सकते हैं बाकि नाम बड़े दरसंद छोटे वाली कहानी है जीशान भाई कि दिल इतना छोटा रखा हुआ है आपने कि किसी को भी आके गाली दे देंगे और बड़ी खु अब जुड़े हैं हमार साथ मुझे में इटमायर भी देखिए अच्छे फिल्डिंग करते हैं अमोमन देखा जाए तो कैचिस अच्छे पकड़ते हैं अब फिर से स्लोवन गेन मारको जैंसन को पटकी भी गेन थी कलायो का सारे खेला जरूर है जरूर है जैंसन ने एकर ब पाँच विकेट नुकसान पर यहां से और नबेर नबेर न पाँच विकेट नुकसान पर बारतसलों चार गेन देखिए जी भाई यार बस आपके टेंशन चाहिए थी वाई कोई बात दी जी शान अली बहाई मैं तो पहले भी आपका नाम लिया था कि गुस्सा होगा है आ अच्छी बात लिखेंगा वैसे भी आपका नाम लेलूगा मुझे नाम में दिक्क्त नहीं है सुबह का समय है कम लोग है नाम लेना और जाज आसान होता है हमारे लिए आप कमेंट्री बहुत अच्छे करते हैं कि तो टोटल क्या होगा पाइस सत्तर में नीचे जाएगा से सब्सक्राइब करता है मारको जैंसन खेल लेते हैं पाइनार ने किस सब्सक्राइब करेंगे वह देखना होगा मैं पंदरा और तक देखा फिर नीद आ गया ता और फिर इस मैच को देख रहा हूं आप को डेली भाई जुड़ते रहिए का मार साथ व्याफ फिन करेगा वा अब सब्सक्राइब क्या बोल रहे हैं जाइंट है अवाज भाई है शुबह सब्सक्राइब करेंगे डिपेंड गिर पड़े किस न कर दो बनाइं देंगे यारी चले देखते हैं क्या होता है यहाँ बानवे रण बन चुकें तीरा वर के समापती के बाद यहाँ से 42 गेंदेटे बचीं है और 42 गेंदों के अंदर अब मार्को जैंसन और पाइनार पाइनार को बल्ले बाजी अच्छी करनी होगी क्योंकि आब यहाँ से 42 गेंदे बची है विकिट आफॉर्ड नहीं कर सकती है भाई आपका दिल बहुत बड़ा है लव यू फ्रों पाकिस्तान लव फ्रों इंडिया जीशा नली भाई पंकज भाई करें लव यू भाई लव यू पंकज भाई छोठी सी दुनिया कह रहें कितना लगएका भाई करना आता यह बताया था मैंने आपको यहां पर सब्सक्राइब कर देखा जाए तो अच्छी बल्लेबाजी यह कि अस्तमाल क्या सीधे बल्ले से खेल दिया हर्मिन सिंग किये गेंद पर और यहां पर फिल्डर हैंडिश क्लासर ने गेंद को फिल्ड किया एक रिम तो मिल अच्छी सोच है कि किसी सोच से ही अच्छे का से रंस बनाते हैं अपनी टीम के लिए अब आगे देखना हो किस तरीके सरन बनाएंगे एक बार फिर से सामने माजूद यहां पर यहां पर मार्को जैंसन सीधे बल्ले से खेला है और यहां पर सिंगल के साथ स्ट्राइक पे आज जाएंगे पाइनार पाइनार ने अभी तक बल्ले बाजी जो है ठीक ठाक करिए ठीक लगे हैं बल्ले बाजी करते हैं मार्को जैंसन का बाद तक खेलना बहुत जरूरी है जियां सब्सक्राइब करना चाहिए बिल्कुल जंगा बाई बिल्कुल मत करिएगा और फिर से यहां पर लेक्स्टम पे गेंस अगली गेंस बार कलाई को सारे खेला है पाइनार ने और एक सिंगल बटो रहा है सिंगल के साथ सौरन बनते वे यहां पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कूर है सौरन पांच विकेड नुकसान पर तिरदर सलों पांच गेंदे हो गई है और मार्को जैंसन चे गेंदों में आर्ट फर्म नाकर खेल रहे हैं वो होंगे स्ट्राइक पर हर्णमीज सिंग की गेंदबादी आज काफी अच्छी रही है हर्णमीज सिंग की अगर देखा जा 24 रर्र मना दिये है एक विकेड चटका है एक बार फिर से आगली गेंद मार्को जैंसन को लीजिये मार्को जैंसन को भी आउट कर दिया यहाँ पर चटा जटका लगता हुआ वेल्च वाशिंटन फ्रीडम की टीम को चटा जटका लगता हुआ मार्को जैंसन जो है वाउट होते हुए साथ गेंद में आर्ट फिर्म लाकर क्लीन बॉल्ड हो गए मार्को जैंसन और 14 ओवर में सो रण छे विकेट नुकसान पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कोर है जी यहां अंदर आतीवी गें थी गेंज जो है पढ़ने वर टर्न हुए और जाकर आउस्टम पर टकराई है और मार्को जैंसन यहाँ पर क्लीन बॉल्ड हो गए है और चार विकेट जी यहां अब चार विकेट बचे हैं सिर्फ क्या लगता है आपको कि यहां से डेड़ सो का अखड़ा क्रोस हो पाएगा पाइनार को यहां से अच्छी बल्लेबाजी करने होगी तब ही जो है इससे स्कूर तक पहुँच पाएंगे मगर डेड़ सो रन क्या सेफ रहेंगे यहां पर कि यह देखना होगा ऑगले बल्ले बाद आते हुए अगले बल्लेबास मार्को जेंसन साथ के दो चीए सिर्फ 36 जोड़े तक पहुत रखते हैं बल्लेबाजी करने के लिए अकीला हुसेन जी आखिला हुसेन आचुके हैं बायात के बल्लेबाज है आपको बताया था मैंने बिग बैश के अंदर इनके बल्लेबाजी जैब काफिशी रही थी और अगब में टीम के लिए काफ पाइनार को यहां पर कट किया गेंट को गेंट के दिशा में कोई रट नहीं मिलेगा इसके पर सौरन बन चुके हैं छेवे के नुकसान पर अगर देखा जाए तो पंदरवा ओवर चल रहा है जी हां पंदरवा ओवर की दूसरी के स्ट्राइक पर माजूद पाइनार पर यहां पर लगाए तिक भाई भ्राइब कौन सी टीम पर लगाये थे आपने यहां पर लोग आके वेल्स पायर करतेगी वाशंटन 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 काो यह तोड़ी कमी है और वशंटन फ्रीटम के प्लेयर्स को और देखा ओके तो वह फॉर्म में वह नहीं है ध्यान रखेंगे बल्ले बाजी करने के लिए मैं तो ग्रैन फिलिप और मुझी के हैंडी केश जो हम रैगलो टीटिटिटी खेल रहे हैं बाकि और कुछ ज़्यादा प्लेर मैथ्यू शॉट निकल गए ग्रैन फिलिप निकल गए मुझी के हैंडी केश भी चले गए स्कोर हो चुका है यहां पर 101 रण 6 विकेट नुकसान पर 15 वे और की अगली गए निमाद वसीम के और की अगली गए स्ट्राइक पर है किला हुसेन लेक्ष्टम पर एक गेन थी पढ़ने बाद बाहर के तरफ निकली है और कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंद पर एक और डाट गेन तीन गेंद हो गए है इस उवर के एक रण या आए हैं भी तक इस उवर के अंदर एक रण 6 विकेट नुकसान पर 14 असनों तीन गेंदों के बाद जिया जलता है जो है वो स्ट्राइक पर मौजूद है अब थोड़ा सा मुश्किले बढ़ती में वाशिंटन फ्रीडम के लिए कि वाशिंटन फ्रीडम चाहती थी कि बड़ा स्कॉर खड़ा करें गोड़ा कम तुम्हें कुछ और दे दिया गोड़ा इनुने यह नहीं देते बाई जो लीग खुली गई है नहीं खेली गई है और सारे ऐसे खिलाड़ी देख लिजेगा जो अलगर लीगों में खेलते हैं वहीं खेल रहे हैं वह भी दे रहे हैं तुमको चलिए अगली के स्ट्राइक पर अगली 30 गेंदे बची हैं इस पारी की और 30 गेंदों में केंदर कितने रन कितने रन और बनेंगे यहां पर 30 गेंदों केंदर देखना होगा अकिला हुसेन और यहां पर पाईनार को कोशिश करनी होगी बल्लेबाजी में एक बड़ा स्कूर खड़ा करने के है है अगर देखा जाए तो मुकाबले में भधी होई है जी शुस्कीं हमें पर वाशिंट्न कौन आ decay अगर देखा जाए तो यहां सब थोड़ा सा मुश्किलों में निकाला है आप लाइक करें यार बिल्कुल भाई मंतोश की भाई लाइक करते रहीएगा सब्सकाइब करते रहीएगा चैनल को और जुड़ते रहीएगा हमारे साथ इस मुकाबले के अंदर और बिल्कुल अच्छा लग रहा है आप सलोग जुड़े हैं हमारे साथ गोड़ा कम ये खेला को आगे बढ़ाएंगे वो देखना होगा चलिए चलते हैं जरा खेला की तरफ खेला हो या पेला हो बताएगा और मुकाबला दे किस तरह चलेगा वो देखना होगा एमसी एल कम सावत अविका प्रीमेर लीग जदा लग रही है तरफ भाई सबजगे टी एड़ पील भी घतर राग था भाई भाई मैच कोन विन होगा बिलकुल चेजिंग टीम विन करेगी इस मुकाबले को रन आउट होगा या ओल आउट होगे भाई वाई मारेंगे अमित्र इक सोबचास मार दो बस बस ट्रेन पकड़ेंगे यहां पर यहां पर कैमिन गरन जो है वो गेंदबाजी करने के लिए दो गेंदे कर दी है इस ओवर की अब पाइनार जो हैं स्ट्राइक मौजूद है के जी यहां कुल मिलाके यहां पर जो है अब 28 गेंदे बची हैं यहां पर जिशार मेंगर भाई लाइक करके कर गए हैं और फचास रुपे का प्राइस मिल गया कॉमेंटरी वाले भाईया देंगे मैं क्यों दूब जिशा नोली भाई यहां सुबह सुबह मैं उठाओ और मुझे भूल रहे हैं चले एक बार फिर से एकली के कदमों का इस्तमाल किया ड्राइव किया उस गेंद को और फिर से फिल्टर मौजूद एक और डॉट गेंद आती है भी स्कोर होता हुए 105 रंचे वेकेट डूकसान पर 15-93 गेंदे हो चुकी है सब लोगों को हबेशा दो बैचों में बड़ा-बड़ा स्कोर दिखा के थीसरे मैश में लिल्लू बढ़ा दिया यहां पर बढ़ती भी समझ जीवन को मोन की और ले जाती है पता नहीं कौन जाती है अभी मैस देखके तरह से लग रहा है कि भाई मुकाबला जो है पतनी कहा निकल के जा रहा है मुझे बहुत दुख हो रहा है कोई बात नहीं बड़ी बात तो वही है और गलती मान लेना चाहिए टीन पिल में साइस उदर्शन ही सबसे बैस सा अरे यार क्या बात करें अजीतेश गुरु स्वामी को च्छा खेल रहे थे चलिए एक पर फिर से यहां बड़ा शौट खे दिमाकर जीब मै गुरुगाओं में जौब कर रहा हूं और करता हूं और दिलि में कहां से जंगा सुचीर बाकीशम b ऐलाए निए बड़ा नहीं दो टीन बड़े ऑवर चाहिए था से हो दिल्ली से हो जी शानली भाई में और यहां पर इस मुकाबले के अगर बात की जाए तो स्ट्राइक में मौजूद है अब अकिला हुसेन अगले के इन कैमेरन कैमेरन केस ओवर की और एक सिंगल और आता हुआ सोला हुवर समाफ्त हो चुके एक सो नौर अच्छेव की नुकसान पर यहां पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कोर है चौबिस गेंदे बची है इस पारी की के चौबिस गेंदों में चालिस रन जोड सकते हैं कि एक सुचावाले सुपचास का आखड़ा जो है वो चूँ सकती है हुआ प्रणी में वीड़ा झार प्रणाव बाव हो प्रुट कर जा सकत्य है झाल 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 यहां से बढ़ना होगा एक बार फिर से अगली गेंद शौट केला जरूर ता फिल्टर ने कोशिच बहुत की गेंद को पकड़ने की कोई रट नहीं मिलेगा इस जहां कैच बस्ता हुआ यहां पर अकिला हुसेन का स्कोर अभी भी एक सो नौन अन्चे विकेड नुकसान पर जीएं अब देखते हैं इन तेईस गेंदों के अंदर कितना स्कोर जीएं कितना स्कोर जीएं वो खड़ा होता नजर आता है लाइक कर सब्सक्राइब कर दिये चैनल को इंजोई करिएगा इस मुकाबले को कि मुकाबला जो है वो सूपर से भी ऊपर रहने की उमीद थी मगर बल्ले बाजी में अभी मुश्किले बढ़ी हुई हैं जिया सिंगल आयम आफकर पहली गेंद पर स्ट्राइक पैनल पैनल को ये गें लेक्स्टम के बाहर ये गेंद थी वाइड करार दिया अंपायर ने इस गेंद को इस वाइड के साथ एक रन और जुड़ता हुआ जी यहां एक रन और जुड़ता हुआ यहां पर स्कोर होता हुआ एक 116 विकेट नुकसान पर सुरद शनलों एक गेंद हो चुकी है भाई भाई जोगेंदर को जानते हो भाई मैं भी वीडियो देखिए जैशाराली भाई जोगेंदर की अब मारो जितने ज़ादक करें भाई मारी नहीं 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 आपर आप पोकीमुन भाई करें सत्रपाति सिवाजी मराज की जय बिलकुल पाहिनार ने शोट केला है गेंद कह शेविकेट नुकसान पर अभी अगर देखा जाए तो बाइस गेंदे बची है इस पारी के डेड़ सो का अकड़ा पुरा करना होगा यहां पर अभी सब्सक्राइब कर लिया है और एक रन बटो रहा है जी है एक रन मिलेगा यहां पर बखवास टीम तो बड़ी आए भाई खेले ही नहीं आज आज खेली नहीं पाएं यहां पर भाई मैं बहुत बड़ा फैन हो दीपक कलाल का बाई बिलकुल जीशान बली इंस्टाग्र ही कर दें बड़े फैन है आप उनके दीपक कलाल भाई के देखते हैं क्या होता है इस मुखाबले में स्कोरों कि अगर बात की जाए तो स्कोर सही चल रहा है यहां पर और राभाई रामरा महावीर नगर से हूँ धन्यवाद भाई सचिन शुभाना भाई जुचू के हमार स थाइल ब्लास का फाइनल मजहा आएगा भाई ट्वेनटि ब्लास का फाइनल मजह नहीं आएगा भाई ट्माटर भाई ठी ब्लास के सेमि-धानल दो ट्रैमिस सेमि-धानल मुकाबल होंगे एक ही दिन एक उड़े का गरेंटिड लिग Unless देग आपको अगली गेंड पतकी भी रणबन नहीं रहे अंगकुश बाबु भाई जुड़ चुके हैं इमार साथ वर पाकिस्तान फइसल जान जुड़ चुके हैं पंकच अनुश्का क्या बात कर रहे यार अगली स्कोर बताओ कितना बनेगा भाई 144 बने की उमीद तो है मुझे बरन मना ही नहीं नहीं रहे हैं पतानी क्या गेंद बाजी चल रही है स्कोर हो चुका है यहां पर अब 115 रण छेविके तुनुशान पर 17 खेह हैं अठारा गेंद बची है अकिला हुसेन दस गेंदों में आट फर मार्ण खेल रहे है और पाइनार ने बारा गेंदों में सिर्फ नौन बनाया है तो अब लेंगे यहां पर रनाउट को मिस्कर दिया विल्कुल भाई रादे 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 फ्रॉम इंडिया रादे रादे भाई धन्यवाद हमार से जुड़े हैं लाइब मैच आप डेलिजिंस न सामन पर देख सकते हैं लिंक है डिस्क्रिप्शन में तक पहुंचे मगर एक रन लेने में काम्याब रहे अकीला हुसेन स्ट्राइक पाइनार सत्रा गेंदे बची हुई है वेन पार्नल करने आए हैं ओवर 116 विकेट नुक्सान पर सत्रत शनलों एक गेंद हो चुकी है और यहां से लग रहा है कि मुश्किले बढ़ गए है जि सब्सक्राइब कर देखो बनता है कि नहीं मुकाबले के अंदर स्कोर हो चुका है यहां पर एक सूरा रन छे विकेट नुक्सान पर तमाटर भाई जुर चुके हैं हमार साथ यहां यहां पर अब पाइनार जो है वह मौजूद है पाइन पालने की सिदे बलत से खेला जरू पिकेट नुक्सान पर सोला गेंदे बची है इस पारी की कि डेड़ सो रन पर पार करवा पाएंगे क्या खिला हुसेन और पाइनार मिलकर डेड़ सो का आखड़ा चूप आएंगे क्या ही देखना होगा और मुकाबले में आगे बढ़ना होगा अब देखते हैं क्या शर्शिकांत कुमार भाई आपका नाम ले लिया है भाई मुझे 1000 पर दे देना हितना जादा भाई मुझे आप 2000 पर दे दो यार मैं खुद मांगने सोच रता आपसे अगले गेंद से फिल्टर आकर गेंद को फिल्ट कर लेंगा ऐसा लग रहा है कि फिल्टर को भेदी नही फिल्टर को ढूंड़न के गेंद उनकी तरफ ही मार रहे हैं और लीजिए दो रन ले लिए हैं आपकर दो रन ले लिए हैं इस गेंद पर 119 रन मन चुके हैं 6 विकेट नुकसान पर 1793 गेंदे हो चुकी हैं और यहां पर भाई काटमंडू नेपाल से हो थैंडू आती भी लोगन बाउंडरी के बार छे रन के लिए हैं चक्का मिलता हुआ इस गेंद पर अकिला हुसेन को और यहां से बात की जाए तो पहला चक्का आता हुआ अकिला हुसें के बल्ले से 125 रन मन चुके हैं 6 विकेट नुकसान पर 1794 गेंदे हो गई हैं इस बार फ्रोसर श हुसेन को अंद तक खेलना होगा डेड़सो का अंगर छुआना पड़ेगा अपने टीम को अगली गेंद पार नेल की फिल्टास गेंद कलाई हुसा रे खेल दिया डीप मिट विकेट दिशा पे फिल्टर मौजूद हेकरन तो ले लिया है और हेकरन से संतुष्ट करना होग यह कादा बड़ा शौट पाइनार भी लगाते हैं नजर आएंगे अपने बल्ले से यह देखने लिबात रहेगी लाइक करिए का सब्सक्राइब कर दिये चैनल को और जूर जाए हमारे साथ मुकाबल है अला निंजा कांट तून भाई बोल रहे हैं आप पर हाई बाई जा एक और वेकेट यहां पर गिरता हुआ पाइनार का वेंपार्नेर को मिली है वेकेट और अठाला वर के समाप्ती के बादे 267 वेकेट नुक्सान पर स्कोर हो जाएगा यहां पर वाशिंटन फीडम का मंजूर अलम भाई कहने क्या भाई अंसर नहीं मिला मंजूर अलम भाई मुझे दे दीजिए मैं तो बिल्कुल नुक्सान पर दबाव है दबाव है जरूर मगर अखिला हुसेन को एंड तक खेलना है मगर अब बची बारा गेंदों के अंदर क्या बीस रण और जोड सकते हैं जदा बड़ा स्कोर होता नहीं है आज और जदा बड़ा स्कोर होता अब तुम बोलते ही नहीं हो तुम सब यार क्या बात कर रहे हो बाइब नंबर से एंड करें जिशानली नंबर ने शाइन कर सकते सब्सक्राइब मुझे फॉलोग कर लीजिए जो है वह आ चुक है बल्ले बाजी करने के लिए अब एज़ गेंदबास टीम के अंदर खेलते अब यहां पर अब देखते हैं डेन किस तरीके से बल्ले बाजी करेंगा अखिला हुसेन होंगे स्ट्राइक पर अखिला हुसेन को अब यहां पर यह पूरे ओवर्स खेलने होंगे एंड उटाई आए तो यह गेंद बाजी करने के लिए पर फिर से पटकी भी गेंद सीधे के साथ यहां पर और इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आ जाएंगे डेन पाइड़िट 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 आ चुके हैं बल्ले बाजी करने के लिए स्कोर हो चुका है 127 विक नुकसान पर अठारत असनलों एक गेंद हो चुकी है 11 गेंदे बची हैं क्या 11 गेंद बाजी एंडू टाई की ओवर की अगली गेंद फिल्टो फिल्टो सी एगेंड डेन सीधे बलस से खेला गेंद कई यह मीडॉन की मीडॉन की दिशा में एक रन मिलता वास गेंद पर दे कि हम नंबर नहीं शेयर करते हैं आप सो लोग मुझे इंस्टाग्राम पे जि बाकि अब देन सामने मौजूद हैं एंडू टाई जहें गेंद बाजी कर रहे हैं आप पर मकुरी है अकीला हुसेन हैं पर गेंद बाजी कर रहे हैं यह बड़ी है शॉड्ता और इस शॉड्ट के साथ दो रन लिए इस गेंद पर जीया नें बिटीविन काफी तेज कॉमेंटरी करते हैं लोगों को कोई दिक्कत नहीं होती है अब भाई लाइव स्ट्रीम कहां रहा है घर का खाना भाई अब डेल्टिन सवन पर लाइदे सकते हैं लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच मैं पिन कर दिया है उस लिंगों क्लिक करके ID करिएगा खेलिएगा और साथ तो जा चुके हैं छे में से देखा जाए तो मुझे मुझे लग रहा है रवी शंकर भाई जूर चुके हैं मनजूर आलम बाई कहने हैं यह क्या सारे मैस्विक्स होते हैं बिल्कुल मंजूर बाई सही चल रहे हैं अरे भाई नाम ठीक से लो प्लेयर का अखील हा अब चूटी चीज को भी पॉइंट आउट करें तो आपको जिंदगी जो है वह चोटी चीजों में रह जाएगी बड़ी चीजों को अगर देखेंगे तो समझेंगे मैस पर फोकस करिए नाम में करका है शेक्षपेर ने कहा था इनसान करमों से जाता है तो नाम को चोड़ है और यहां पर फोकस करिए अकिला हुसेन जो है वह बल्लेबाजी कर रहे है 17 गेंदों 22 समना कर और स्ट्राइक पहा किला हुसेन 132 रन बंच चुके हैं साथवे के नुकसान पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कोर अठारद सवनों पांच गेंदे हो चुकी है और अभी साथ ग गेंद बची हैं यहां पर और अकिला हुसेन जो हैं वह क्या यहां से बड़ा शॉट लगाते नजर आएंगे यह देखने बात रहेगे सबत्यस रंद साथ में के नुकसान पर आखरी गेंद है इस ओवर की एकिला हुसेन रूमन आकर के इनको कट कर दिया गेंद जाती है डीप पॉइंट दिशा में फिल्टर मौजूद है वहां पर और यहां से एक नौर जुरता वा शुशान भाई आपका बेटा है बाई सब्सक्राइब करते हैं और दूसरे मुकाबले में हम आ चुके हैं अब कॉमेंटरी करने के लिए इस ओवर की आखरी गेंद पर सिंगल आया है 19 समावत हो चुके हैं 137 विए नुकसान पर वाशिंटन फ्रीडम का स्कोर है और स्ट्राइक में होंगे अखेला हुसेन इस वा सब्सक्राइब करिए चैनल को यहां पर 145 भाई नहीं बनवाना है क्या बात करना है अकिला हुसेन अगर मारेगा तो तब काम बन जाए विकास पर सही कहना है अकिला हुसेन पर यह बाही और फिर सावस्टम पर यह गेंथी केट कर दिया गेंद को गेंद जाते रही यहाँ पर डीप पॉइंट की दिशा में चौका मिलता हुआ जीए वेंड पार्नेल आए हैं और पहली गेंद पर चौका चड़ दिया अकिला हुसेन ने और 19 गेंद और आखरी की पांच गेंदे बची हैं पांच गेंदें अकर 13 रन बन जाएगा तो यहां से डेड़ सो आकर पुरह हो जाएगा यहां पर यहां पर अलियन वन जुट चुका है मेरा कमेट भी पढ़ लें हैं भाई बिल्कुल पढ़ेंगे आपके कमेट एक पर फिर से ऐस्टन बाई नोट कर दिया था यार थीन सो रहे मैं खुद 144 यहां पर करके करने करने के लिए भला था देख लो नगे में अब भी देखो चाहिस सौनोट करने कि गये हैं देखो कितना ना है तो चाहिए यार सब्सक्राइब करें और यहां से अगर देखा जाए तो गौतम भाई जुट चुके हैं मारसा तो रोनक भाई राना पर जुट चुके हैं मरसा इस मुकाबले में पारनल की यह शौटा लंग गें ती और अपरकट खेलने गए और कोई रण नहीं मिलेगा इस पर अंकित भाई जुट चुके हैं अलो गुडबानिक भाई अंकित भाई कैसे हैं आप मरिक भाई कैसे हो सर बढ़ी हैं सर जी हर्श भाई करें कौन जीते हैं बता दिया मैंने आपको यहां पर बता दिया मैंने औरकस की टीम जीतेगी शटल कि यहां पर परफटकी भी गेंद कलायो के सारे खेल दिया स्क्वार लेक के दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ यहां पर स्ट्राइक पर आ जाएंगे अकिला हुसेन 149 रन बन चुके हैं साथ विकेड नुकसान पर 19 दिशनल चार गेंदों का ख खेल हो चुका है सबाब जी हां 19 दिशनल चार गेंदे हो चुकी है क्या इन बची वी दू गेंदों में एक बड़ा शॉट खेलेंगे या फिर यहां पर रिकेट गिराएंगे यह देखना होगा एक पर फिर से वेन पारनेल ओवर के अगली गेंद लेके चलते हुए अकिला पर इस बाउंडरी के साथ चौक आजिया चौका जुड़ता हुए यहां पर खाते में वाशिंटन फिटम के 143 रन साथ विकेट नुकसान पर 19.5 गेंदे हो चुकी है अरुन भाई क्या कर रहे हैं आज कलर मी तो मॉर्निंग में ही लॉस हो गया 500 का अरुन भाई क्या होगा एक मेंज अच्छा होगा ट्यूटन टी ब्लास में हैलो भाई कैसे हो बढ़िया हूँ भाई प्रशुत्तम शर्मा भाई बढ़िया हूँ आप सुनाईएगा एक बार फिर से आकरी गेंद बची है इस सोवर की देखना होगा क्या होता है एक बार फिर से आकरी लाइशन को दीजेगा बना लेंगे एक सचोलिस बना दिये है यहाँ पर वाशिंटन फ्रीडम का सब्सक्राइब करने के लिए चिर्ण ने हमली बात सुनकर नौट कर दियो जीत गया होंगे यहाँ पर फिर से इनिंग ब्रेक हो चुकी है यहाँ पर बता दे आपको इस मैच का सूर्थ दियाल किस प्रेकार रहा वाशिंटन फ्रीडम ने वक्रियां पर जो है सटल औरकस ने टॉस को जीता था और पहले गेंद बाजी करने ने लिया वाशिंटन फ्रीडम बले बाजी करने आई और बीस ओवर में 144 रन बना पाई साथ विगेट नुकसान पर टार्गेट दिया है सटल औरकस को 145 रन का जो की बनाने एक सो बीस गेंदों में तो क्या बना पाएंगे यह देखने लिए बात रहेगे लाइक करिए का आप सब्सक्राइब कर दिये चैनल को इंचॉय करिए इस मुकाबले को और यहां से यहां से मुकाबला कैसा रहेगा एक रंसे कैसे भी सब्सक्राइब कर दो चलते हैं तरह मुकाबले की तरफ यहां पर अब यहां से अब इनिंग ब्रेक हो चुकी है चोटा सब ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद जुड़ते हैं लाइव एक्षन तो कहीं में जाईएगा लाइक करिएगा मिलेंगे आप से अब दूसरी पारी में क्योंकि इनिंग ब्रेक हो चुकी है अब इनिंग ब्रेक के बाद जुड़ते हैं लाइव एक्षन जब चेज कर पाएगी यह देखना होगा या फिर यहां पर वाशिंटन फ्रीडम की टीम डिफेंड करी कि इस टोटल को टार्गेट जो है 145 रनका है जो कि अब 120 के ने मनाना है सटल औरकस को यहां पर अ करें दो को बाएगी कि अबुड़ा है झाल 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 झाल